हेलो एवरीवन, जय हिंद। जल्दी से फटाफट से कनेक्ट हो जाइए क्योंकि आज यहाँ पर जो है current affairs quiz का जो सेशन है वो मैं फिर से लेकर के आ चुका हूँ। 16 जनवरी है आज और यहाँ पर दोस्तों आज जो है यहाँ पर कह सकते हैं महा रिवीजन होने वाला है क्योंकि 1 जनवरी से लेकर के 15 जनवरी के बीच में जितने भी हमने क्वेश्चन जो किए हैं वो यहाँ पर बेसिकली हम लोग रिवीजन करने वाले हैं। यहाँ पर लगभग जो है 300 क्वेश्चन यहाँ पे आज कराए जाएंगे। तो जितनी जल्दी ये फटाफट से अपना जो है यहाँ पर कनेक्ट होते जाइए ताकि यहाँ पर जो है बेसिकली जो आज का जो सेशन है यहाँ पर जो महत्वपूर्ण सेशन है पूरा यहाँ पर क्विक रिवीजन होगा बेसिकली इसमें। तो जितने बच्चे जल्दी से फटाफट से कनेक्ट हो जाइए। तो तो यहाँ पे जल्दी से जितने बच्चे हैं फटाफट से कनेक्ट हो जाइए क्योंकि आज का सेशन काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाला है। अगर आप Indian army, navy, SSC GD या फिर आप अगर किसी भी डिफेंस जॉब या फिर कोई सा भी अगर आप जॉब करना चाहते हैं, बैंकिंग हो, रेलवे हो, सभी में current affairs जो है वो पूछा जाता है और काफ़ी इंपॉर्टेंट सेशन होता है। तो जल्दी से फटाफट से आप जो है जितने बच्चे कनेक्ट होते जाइए और यहाँ पे फटाफट से सेशन को भी शेयर करते जाइए जितने भी आपके फ्रेंड्स के ग्रुप्स है या फिर जितने भी आपके ग्रुप्स है जल्दी से फटाफट से शेयर कर दीजिए। चलिए तो यहाँ पर जो है आज के सेशन को शुरू करते हैं। उससे पहले मैं बता दूं कि मैं हूं दीपेश और आप सभी का स्वागत करते हैं army and government tayari चैनल में, जो कि अनअकैडमी का एक पार्ट है। और अगर आप Indian army, navy, SSC, railway, banking, UPSC, PSC या फिर किसी भी डिफेंस जॉब, चाहे एफकैट हो, एनडीए हो, सीडीएस हो, अगर आप उसकी प्रिपरेशन करना चाहते हैं तो आप अनअकैडमी के साथ जुड़ करके अपनी तैयारी कर सकते हैं घर बैठे इंडिया के टॉप मोस्ट एजुकेटर के साथ में, वो भी ऑनलाइन। जब भी आप अनअकैडमी से जुड़ते हैं, जब भी आप अनअकैडमी पर Subscription लेते हैं, चाहे आप किसी भी कोर्स के लिए इनरोल करते हैं, तो आप यहाँ पर DRS10 code का यूज कर सकते हैं। जब भी आप आ, कोई भी Subscription ले तो आप इस कोड का यूज करें, आपको यहाँ पर जो है 10% यानी 10% का जो डिस्काउंट है वो यहाँ पर मिल जाएगा DRS10 अगर आप कोड यूज करेंगे, कोई सा भी Subscription लेते हैं तो। तो चलिए आज यहाँ पर जो है current affairs जो बेसिकली मैं लेकर के आया हूँ, ये एक रिवीजन सेक्शन है यहाँ पर कह सकते हैं, जिसमें आपको जो है 1 से 15 जनवरी के बीच में जो लगभग हमने जो क्वेश्चंस कराए हैं सारे क्वेश्चंस यहाँ पे आपको मिलेंगे। और जितने भी क्वेश्चंस मैं लेकर के आया हूँ, अगर आप किसी भी क्वेश्चन में डिटेल जानना चाहते हैं तो उसके लिए आप हमारे प्रीवियस जो सेशन है उसे देख सकते हैं, प्लेलिस्ट में जा करके पूरा डिटेल वाइज वहां पर आपको वैसे सोल्यूशन मिल जाएगा। लेकिन बात करते हैं आज के सेशन की, तो सभी क्वेश्चन में यहाँ पर जो है 5-5 सेकंड का लगभग टाइम मिलेगा आपको हर एक क्वेश्चन के अंदर, तो आप बिल्कुल पार्टिसिपेट भी कर सकते हैं हर एक क्वेश्चन में। तो चलिए इस सेशन को शुरू करते हैं और इस सेशन में जितने बच्चे जुड़े हुए हैं जल्दी से फटाफट से जो है अपने जितने भी फ्रेंड्स हैं या फिर आपके जितने भी ग्रुप्स हैं उसमें जल्दी से फटाफट से शेयर कर दीजिए वीडियोस को, जितनी भी जल्द जितनी जल्दी हो सके सेशन को शेयर करते जाइए।
चलिए तो यहाँ पे हम लोग सेशन को शुरू करते हैं और यहाँ पर जो है जितने बच्चे जुड़े हैं सभी को यहाँ पर जो है कह सकते हैं कि जय हिंद। और चलिए आज के जो सेशन है उसको हम लोग शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन यहाँ पर आ चुका है, क्वेश्चन नंबर वन पहले की बात करता हूँ मैं। Reliance Industry Limited has entered into a definitive agreement to acquire 50% share of IMG group company. What is the name of the company? तो बेसिकली अभी जो रिलायंस इंडस्ट्री है यहाँ पर 50% जो शेयर है वो एक्वायर कर रही है आईएमजी ग्रुप कंपनी का। तो कौन सी कंपनी है, क्या नाम है उसका आपको बताना है। चार ऑप्शन है, आप बिल्कुल अपना आंसर हर एक क्वेश्चन में दे सकते हैं। तो जल्दी से फटाफट से अपना आंसर कमेंट करते जाएं। और बिल्कुल ये रिवीजन यहाँ पर कह सकते हैं, जो कह सकते हैं बेस्ट Current Affairs जो है लगभग 300 जो यहाँ पर है, एक से लेकर के जो 15 जनवरी के बीच में जितने भी क्वेश्चन हमने किए हैं वहाँ पर जो जितने भी क्वेश्चंस लिए थे वहाँ पर ये कह सकते हैं उसी का यहाँ पर क्विक रिवीजन चल रहा है। तो जल्दी से आप जो यहाँ पर जल्दी से फटाफट से जो है कनेक्ट हो जाए जितने बच्चे हैं, क्योंकि काफ़ी इंपॉर्टेंट ये आपके लिए सेशन होने वाला है। और एक तरह से आपका टेस्ट भी कह सकते हैं, क्योंकि जितने क्वेश्चन आपने किए हैं, जितने क्वेश्चन आपने बेसिकली जो याद किए होंगे, जो लर्न किए होंगे, वो यहाँ पे आप चेक कर सकते हैं कि आपको कितना याद है, कितना लर्न आपने कर रखा है। चलिए तो इसका सही आंसर जो है ऑप्शन सी होगा, आई एम जी आर यहाँ पर सही आंसर है। बात करते हैं अगले क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर अगले की। तो in which state the Indian Coast Guard patrol ship Sujit has launch. तो अभी जो है किस कह सकते हैं राज्य में जो है यहाँ पर Indian Coast Guard patrol ship जो है सुजीत, उसको लॉन्च किया गया है, शुरू किया गया है। चार ऑप्शन है यहाँ पर, आपको सही आंसर बताना है, फटाफट से आंसर कमेंट करते जाएं। चलिए तो यहाँ पर जो है सही आंसर जो है, इसका जो सही आंसर है ऑप्शन डी है, गोवा यहाँ पर सही आंसर है। बिल्कुल आप जल्दी से अपना आंसर दे सकते हैं हर एक क्वेश्चन में। बात करते हैं अगले क्वेश्चन की, क्योंकि लगभग यहाँ पर जो है आपको 300 क्वेश्चंस मिलेंगे, तो फटाफट से आपको सभी क्वेश्चन में क्विक आंसर देना है। Recently, Union Transport Minister laid the foundation stone for the highway project worth 8,341 crore in which of the following Indian state. तो अभी जो है यूनियन ट्रांसपोर्ट मिनिस्टर जो है उन्होंने यहाँ पे आधारशिला रखा है, फाउंडेशन स्टोन रखा है हाईवे प्रोजेक्ट का किस राज्य के अंदर। चार ऑप्शन है, सही आंसर आपको बताना है, फटाफट से आंसर कमेंट करते जाएं। चलिए तो यहाँ पे जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा आपका जो ऑप्शन यहाँ पर बी है राजस्थान, यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा। बात करते हैं अगली क्वेश्चन को, यहाँ पर जो है अगला क्वेश्चन की, how many company has signed MOU worth 61,000 crore with Maharashtra government under magnetic Maharashtra 2.0 initiative. तो अभी जो है आ, कह सकते हैं जो अभी यहाँ पर छः इकसठ हजार करोड़ का यहाँ पे एमओयू साइन हुआ है महाराष्ट्र गवर्नमेंट और कितनी कंपनियों के बीच में मैग्नेटिक महाराष्ट्र 2.0 इनिशिएटिव के तहत। चार ऑप्शन है, सही आंसर आपको बताना है। जल्दी से फटाफट से आंसर कमेंट करते जाएं। तो बिल्कुल आप अपना आंसर हर एक क्वेश्चन में दे सकते हैं, पार्टिसिपेट कर सकते हैं। जल्दी से फटाफट से अपना आंसर दें और जो भी आपको सही आंसर लग रहा है बिल्कुल आप अपना आंसर दे सकते हैं। चलिए तो यहाँ पे जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन ए 25 यहाँ पे सही आंसर है, 25 कंपनी यहाँ पे सही आंसर होगा। बात करते हैं अगले क्वेश्चन की, तो क्वेश्चन है अगला, who among the following has been appointed as the chairman of the Indian selection committee by BCCI. तो अभी जो है बीसीसीआई के द्वारा इंडियन सिलेक्शन कमेटी का अध्यक्ष या फिर चेयरमैन किसे बनाया गया है? चार ऑप्शन है, सही आंसर आपको बताना है। चलिए तो फटाफट से अपना आंसर दे, हर एक क्वेश्चन में आप पार्टिसिपेट कर सकते हैं जितने भी क्वेश्चन है उसके अंदर। चलिए इसका सही आंसर जो है ऑप्शन ए हो जाएगा, चेतन शर्मा यहाँ पर सही आंसर है। बात करते हैं अगले क्वेश्चन की, तो क्विक रिवीजन का सेशन है, जितने भी फ्रेंड्स अभी जुड़े हुए हैं, जितने भी बच्चे यहाँ पे जुड़े हुए हैं, आप अपने फ्रेंड्स के साथ जरूर से इस सेशन को शेयर करते जाएं। बात करते हैं अगले क्वेश्चन की, which government has inaugurated its first fruit portal in their state. तो अभी जो है यहाँ पर आ, किस राज्य ने जो है यहाँ पर किस राज्य सरकार ने जो है अभी पहला फ्रूट पोर्टल जो है अभी शुरू किया है, आपको बताना है। चार ऑप्शन है यहाँ पर, फटाफट से आंसर कमेंट करते जाएं। चलिए तो जल्दी से आप बिल्कुल अपना आंसर जो है हर एक क्वेश्चन में दे सकते हैं और बिल्कुल अपना आंसर हर एक क्वेश्चन में जल्दी से फटाफट से देते जाएं। चलिए तो इसका आंसर जो है ऑप्शन सी हो जाएगा, कर्नाटका यहाँ पर सही आंसर है। बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। अगला क्वेश्चन है, Who among the following has been honored with Lifetime Achievement Award by the New Jersey Senate and General Assembly? तो न्यू जर्सी सीनेट और जनरल असेंबली के द्वारा किसे अभी लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड दिया गया है? चार ऑप्शन है, सही आंसर बताना है, फटाफट से आंसर देते जाएं।
चलिए तो यहाँ पर जो सही आंसर है ऑप्शन बी जो है वो यहाँ पर धर्मेंद्र सही आंसर हो जाएगा। अगले क्वेश्चन पे आते हैं, who has been appointed as the new DGP in Andaman and Nicobar. तो अंडमान और निकोबार के नए डीजीपी कौन बने हैं आपको बताना है। चार ऑप्शन है, फटाफट से आंसर कमेंट करते जाइए। और बेसिकली आज जो यहाँ पर रिवीजन है, कह सकते हैं बेस्ट जो करंट अफेयर है यहाँ पर एक जनवरी से पंद्रह जनवरी के बीच वाले वो यहाँ पर रिवीजन कराए जा रहे हैं। तो जितने भी क्वेश्चन में अगर आपको डाउट है, किसी भी क्वेश्चन का डिटेल अगर आपको इन्फॉर्मेशन चाहिए तो बिल्कुल आप जो है जो हमारे प्रीवियस सेशन है उसको प्लेलिस्ट में जाकर के देख सकते हैं, पूरा वहाँ पर डिटेल सोल्यूशन आपको मिल जाएगा। इसका सही आंसर ऑप्शन डी है, सत्येंद्र गर्ग यहाँ पे सही आंसर है। बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। अगला क्वेश्चन है, which of the following has been conferred excellence in the prestigious CII ITC Sustainability Award 2020 in the corporate social responsibility domain? तो यहाँ पर जो है अभी किसे जो है कॉर्पोरेट सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी डोमेन में जो है CII ITC Sustainability Award 2020 से यहाँ पर एक्सीलेंस अवार्ड से सम्मानित किया गया है। चार ऑप्शन है, सही आंसर आपको बताना है कौन सा आंसर सही होगा। तो बिल्कुल आप अपना आंसर दे सकते हैं हर एक क्वेश्चन के अंदर, जल्दी से फटाफट से आंसर देते जाएं। चलिए तो यहाँ पे जो सही आंसर है वो ऑप्शन सी जो है वो यहाँ पर सही होगा, National Thermal Power Corporation Limited यहाँ पे सही आंसर है। बात करते हैं अगले क्वेश्चन की, तो क्वेश्चन है यहाँ पर at which place India has set coastal radar station to expand the area under CSN. तो यहाँ पर सीएसएन एरिया को एक्सपैंड करने के लिए यहाँ पर जो है कोस्टल रडार स्टेशन जो है लगाया जा रहा है किस जगह पर? चा, चार ऑप्शन है और आपको सही आंसर बताना है फटाफट से। चलिए तो यहाँ पे जो सही आंसर है ऑप्शन सी हो जाएगा, मालदीव्स, म्यांमार, बांग्लादेश यहाँ पे सही आंसर है। और बात करते हैं अगले क्वेश्चन की, तो क्वेश्चन है two person died and several took ill in major gas leak at the Indian Farmer Fertilizer Cooperative Limited in unit in uh, Prayagraj, which of the following gas was caused the this accident? तो यहाँ पर अभी जो है एक uh, कह सकते हैं भयानक जो है I F F C O में जो है यहाँ पर एक गैस रिसाव हुआ जिसके कारण बहुत सारे लोग यहाँ पर जो है आ, मारे गए। तो बेसिकली यहाँ पर जो है कह सकते हैं कि इसमें जो है कौन सा गैस यहाँ पे जो है फैला था या फिर कौन सा गैस लीक हुआ था आपको बताना है। चार ऑप्शन है, फटाफट से आंसर कमेंट करते जाएं।
चलिए तो यहाँ पे सही आंसर जो है ऑप्शन बी होगा, अमोनिया यहाँ पे सही आंसर है। बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। Which companies has signed MOU for joint mineral exploration across India? तो किस कंपनी के साथ अभी जो है एमओयू साइन हुआ है ज्वाइंट मिनरल एक्सप्लोरेशन कह सकते हैं इंडिया के अंदर? तो ऑप्शन यहाँ पे चार है, सही आंसर आपको बताना है, फटाफट से आंसर देते जाएं। चलिए तो यहाँ पे जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा आपका option B, M N M D C और एम ई सी एल यहाँ पे सही आंसर है। फटाफट से यहाँ पे जो है आप अपना आंसर दे सकते हैं, लगभग पाँच सेकंड के अंदर आपको आंसर देना है क्योंकि सारे क्वेश्चंस यहाँ पे बहुत सारे क्वेश्चंस है, तो सारे क्वेश्चन को कवर करना है यहाँ पर। तो जितने भी क्वेश्चन है आप अपना आंसर यहाँ पे चेक खुद से भी कर सकते हैं कि क्या आपका सही हो रहा है या फिर नहीं हो रहा है। बात करते हैं अगले question, good governance day is observed every year on. तो गुड गवर्नेंस डे जो है कब मनाया जाता है हर साल, आपको बताना है। चार ऑप्शन है यहाँ पर। चलिए तो यहाँ पे जो सही आंसर है ऑप्शन डी हो जाएगा, 25 दिसंबर यहाँ पर सही आंसर है। बात करते हैं अब अगले क्वेश्चन की। बेसिकली जो अगला क्वेश्चन है यहाँ पर वो है at which place Indian men's hockey team has finished its F I H 2020। तो अभी जो है कौन से स्थान पे जो है भारतीय जो कह सकते हैं पुरुषों की हॉकी टीम है वो यहाँ पर आई है 2020 के अंदर। चार ऑप्शन है, आपको सही आंसर बताना है। चलिए तो यहाँ पे जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन बी, फोर्थ यहाँ पर जो है बेसिकली सही आंसर है। अगले क्वेश्चन पे आते हैं। Nation paid tribute to Pandit Madan Mohan Malviya on his birth anniversary. He was posthumously conferred with Bharat Ratna in. तो यहाँ पर जो है अभी पंडित मदन मोहन मालवीय को जो है अभी यहाँ पर श्रद्धांजलि जो है दिया गया है बेसिकली। तो यहाँ पर इनको कब भारत रत्न मिला था आपको बताना है। चार ऑप्शन है यहाँ पर और सही आंसर आपको बताने हैं। और इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा यहाँ पर ऑप्शन डी 2014 यानी कि 2014 में यहाँ पर जो है आ, मिला था इन्हें। तो बिल्कुल आप फटाफट से अपना आंसर दें, चार आ, कह सकते हैं चार पाँच सेकंड के अंदर आपको बिल्कुल अपना आंसर देना है क्योंकि बहुत सारे क्वेश्चंस हैं यहाँ पर। क्विक रिवीजन है, which company has received the defence manufacturing hub green licence status from defence ministry. तो किस कंपनी को यहाँ पर जो है अभी ग्रीन चैनल स्टेटस मिला है डिफेंस मिनिस्ट्री के द्वारा? चार ऑप्शन है, सही आंसर आपको बताना है।
चलिए, तो यहाँ पे जो सही आंसर इसका ऑप्शन ए है, लार्सन एंड टर्बो यहाँ पर जो है बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, recently India has added Tso Kar wetland complex to the Ramsar site. Tso Kar wetland complex is in. तो अभी टीसोकार वेटलैंड कॉम्प्लेक्स को जो है रामसर साइट में शामिल किया गया है। आपको बताना है कि टीसोकार वेटलैंड कॉम्प्लेक्स कहाँ पर है। चार ऑप्शन है, फटाफट से आंसर देते जाएं। चलिए, इसका सही आंसर जो है ऑप्शन ए होगा, लद्दाख में है, ये सही आंसर है। बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। Which organisation has launched COVID nineteen vaccine market dashboard. तो किसने अभी कोविड नाइन्टीन वैक्सीन डैशबोर्ड को अभी शुरू किया है, किस संगठन ने? चार ऑप्शन है, सही आंसर आपको बताना है। तो फटाफट से आंसर दे, हर एक क्वेश्चन में आप अपना आंसर जल्दी से दे सकते हैं, लगभग पांच सेकंड के अंदर आपको आंसर देने हैं। ऑप्शन बी यहाँ पर यूनिसेफ सही आंसर होगा। बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। Which of the following bank has top the B S F B F S I mover and shakers 2020 report by विजिकी। तो विजिकी के द्वारा अभी B F B S F B S B F S I mover and shaker 2020 report जो है इसमें जारी किया गया है। इसमें कौन सा बैंक सर्वश्रेष्ठ है आपको बताना है। चार ऑप्शन है, तो फटाफट से आंसर देते जाएं। चलिए, तो यहाँ पर जो है सही आंसर बेसिकली मैं बताता चलूँ आप सभी को, ऑप्शन डी जो है यहाँ पर yes H D F C bank यहाँ पर सही आंसर होगा। बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। अगला क्वेश्चन है, who has won golden foot award in 2020। तो किसने जो है गोल्डन फुट अवार्ड जीता है 2020 में? चार ऑप्शन है, सही आंसर आपको बताना है। तो बिल्कुल फटाफट से अपना आंसर आप दे सकते हैं, हर एक क्वेश्चन के अंदर जल्दी से अपना आंसर कमेंट करते जाएं। और किसी भी क्वेश्चन में अगर आपको डाउट है, किसी भी क्वेश्चन में आपको डिटेल में जानना है, तो आप हमारा जो प्रीवियस सेक्शन है उसे जरूर से देखें। हर शाम आठ बजे जो current affairs quiz आता है आप उसमें जाकर के देख सकते हैं, पूरा इन्फॉर्मेशन वहां पे मिलेगा डिटेल के साथ में। चलिए, इसका सही आंसर जो है ऑप्शन डी होगा, क्रिस्टियानो रोनाल्डो यहाँ पे सही आंसर है। बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। Recently FIFA has cancelled under 17 and under 20 World Cup. These World Cup will now be played in 2023. Which of the following country will host the under 20 edition? तो अंडर 20 एडिशन जो है यहाँ पर बेसिकली अभी कौन इसको करेगा, जो, जो 2023 में जो यहाँ पर बेसिकली जो फीफा होने वाला है इसको कौन होस्ट करने वाला है आपको बताना है। चार ऑप्शन है यहाँ पर, फटाफट से आंसर देते जाएं।
चलिए, तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा आपका ऑप्शन जो है यहाँ पर सी, इंडोनेशिया सही आंसर है। बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। अगला क्वेश्चन है यहाँ पर which state government has approved the official language amendment bill for making official language of the state. तो किस राज्य सरकार ने जो है अभी आ, कह सकते हैं ऑफिशियल लैंग्वेज अमेंडमेंट बिल को यहाँ पर मंजूरी दे दी है ताकि राज्य का ऑफिशियल लैंग्वेज जो यहाँ पे बनाया जा सके। चार ऑप्शन है, सही आंसर आपको बताना है। चलिए, इसका सही आंसर ऑप्शन ए है, असम यहाँ पे सही आंसर होगा। बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। From IPL 2022 the number of the team is in IPL will be increase to. तो अभी 2022 में जो है आईपीएल टीम जो है कितना संख्या हो जाएगा आपको बताना है, क्योंकि वो बढ़ने वाला है। चार ऑप्शन है, सही आंसर आपको बताना है। चलिए, यहाँ पे सही आंसर जो है ऑप्शन बी है, टेन यहाँ पर सही आंसर है। बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। अगला क्वेश्चन होगा यहाँ पर which bank has ranked first in UPI transaction. तो यूपीआई ट्रांजैक्शन में कौन सा जो बैंक है वो सर्वश्रेष्ठ सर्वश्रेष्ठ आया है आपको बताना है। चार ऑप्शन है, फटाफट से आंसर देते जाएं। चलिए, यहाँ पे जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन ए, एसबीआई यहाँ पे टॉप किया है। अगला क्वेश्चन है यहाँ पर आयुष्मान भारत प्रधानमंत्री जन आरोग्य योजना has completed how many number of treatment across the country till December 24 December 2020। तो यहाँ पर बताना है कि दो हज़ार, अ, कह सकते हैं 24 दिसंबर 2020 तक कितने लोगों का यहाँ पर जो है कह सकते हैं इलाज हुआ, ट्रीटमेंट हुआ आयुष्मान भारत प्रधानमंत्री जन आरोग्य योजना के तहत। चार ऑप्शन है, सही आंसर आपको बताने हैं। चलिए, यहाँ पे जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन ए, 1.5 करोड़ यहाँ पे सही आंसर है। बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। अगला क्वेश्चन है on which day on which year India will host global media and film summit. तो यहाँ पर बेसिकली जो क्वेश्चन है कि किस दिन जो है यहाँ पर भारत में जो है किस साल जो है भारत जो है यहाँ पर ग्लोबल मीडिया और फिल्म समिट जो है उसको होस्ट करेगा, मेजबानी करेगा। चार ऑप्शन है, सही आंसर आपको बताना है। चलिए, यहाँ पे जो सही आंसर इसका है वो है ऑप्शन सी, 2021 यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है in December which country has published new rule for reviewing foreign investment on national security ground. तो किस uh, कह सकते हैं देश ने जो है अभी अपना नया यहाँ पर रूल लाया है ताकि जो फॉरेन इन्वेस्टमेंट होता है नेशनल सिक्योरिटी पर उसको यहाँ पर देख रेख किया जा सके, रिव्यू किया जा सके। चार ऑप्शन है, सही आंसर आपको बताना है।
चलिए इसका सही आंसर ऑप्शन ए होगा, चाइना यहाँ पर सही आंसर है। बिल्कुल आप हर एक क्वेश्चन में पार्टिसिपेट कर सकते हैं और यहाँ पे जितने भी क्वेश्चंस हैं आप इसमें पांच सेकंड के अंदर अपना आंसर भी दे सकते हैं। अगला क्वेश्चन है, in which state IAS Adityanath Das is appointed as new chief secretary. तो किस राज्य में जो है आईएएस आदित्यनाथ दास को जो है अभी न्यू चीफ सेक्रेटरी के तौर पे नियुक्त किया गया है? चार ऑप्शन है, सही आंसर आपको बताना है। चलिए इसका सही आंसर जो है ऑप्शन बी है, आंध्र प्रदेश यहाँ पे सही आंसर होगा। बात करते हैं अगले क्वेश्चन। क्वेश्चन यहाँ पर जो है, recently Bangladesh has finalised a purchase of how many tons of rice from National Agriculture Cooperative Marketing Federation of India Limited. तो अभी यहाँ पर भारत से बांग्लादेश जो है चावल यहाँ पर कह सकते हैं लेने वाला है, कितना टन ये आपको बताना है। चार ऑप्शन है, सही आंसर आपको बताना है। चलिए इसका सही आंसर जो है वो हो जाएगा ऑप्शन बी, डेढ़, कह सकते हैं एक लाख पचास हजार टन जो है यहाँ पर बेसिकली डेढ़ लाख जो टन है वो यहाँ पर परचेज करेगा। अगला क्वेश्चन है, who has been appointed as the new president of ASSOCHAM. तो एसोचम के नए, अ, कह सकते हैं यहाँ पर जो प्रेसिडेंट है वो कौन बने हैं आपको बताना है। चार ऑप्शन है, फटाफट से आंसर करते जाएं। चलिए तो यहाँ पे बहुत सारे बच्चों का आंसर अलग-अलग आएगा, यहाँ पर बहुत सारे बच्चे अपना आंसर दे रहे हैं, सभी का आंसर यहाँ पे है, लेकिन इसका सही आंसर जो है ऑप्शन सी है, विनीत अग्रवाल यहाँ पे सही आंसर होगा। बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। तो अगला क्वेश्चन है यहाँ पर, Gita Jayanti 2020 was observed on which day. तो गीता जयंती 2020 में कब मनाया गया आपको बताना है। चार ऑप्शन है, बिल्कुल फटाफट से अपना आंसर दे सकते हैं। चलिए यहाँ पे सही आंसर जो है ऑप्शन डी होगा, 25 दिसंबर यहाँ पे सही आंसर है। बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। Which bank signed MOU with IGBC of CII to promote green building initiative. तो किस बैंक ने अभी आई, आईजीबीसी, अ, कह सकते हैं बीसी के साथ यहाँ पे, अ, एमओयू साइन किया ताकि ग्रीन बिल्डिंग इनिशिएटिव, अ, कह सकते हैं उसको पहल को शुरू किया जा सके या फिर बढ़ावा दिया जा सके। चार ऑप्शन है, सही आंसर आपको बताना है। चलिए इसका सही आंसर जो है यहाँ पर ऑप्शन जो है आपका डी जो है H D F C bank सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, India's first indigenous vaccine against pneumonia has been developed by. तो अभी जो है यहाँ पर भारत का जो स्वदेशी, अ, कह सकते हैं निमोनिया वैक्सीन है, अ, जो वैक्सीन टीका है वो यहाँ पर किसने बनाया है आपको बताना है। चार ऑप्शन है, फटाफट से आंसर देना है।
चलिए यहाँ पे जो सही आंसर है ऑप्शन सी होगा, सीरम इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया यहाँ पे सही आंसर है। बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। Recently a Jan Rasoi canteen to feed the needy at rupees one per plate has been inaugurated in. तो यहाँ पर जो है एक जन रसोई कैंटीन शुरू की गई है जिसमें एक रुपये पर प्लेट जो है आपको खाना दिया जाएगा। किसने, कहाँ पर ये शुभारंभ हुआ है आपको बताना है। चार ऑप्शन है यहाँ पर, तो फटाफट से अपना आंसर देते जाएं, बिल्कुल अपना आंसर हर एक क्वेश्चन में दे सकते हैं। चलिए यहाँ पे जो सही आंसर है वो ऑप्शन जो है यहाँ पर सी है, दिल्ली यहाँ पे सही आंसर होगा। बात करते हैं अब अगले क्वेश्चन की। Which, uh, with which state IIT Madras signed MOU to implement data driven system approach to road safety? तो अभी आईआईटी मद्रास ने किसके साथ यहाँ पर एमओयू साइन किया है ताकि जो, अ, रोड सेफ्टी है उस पर यहाँ पे डाटा ड्रिवन सिस्टम अप्रोच जो है उसको लगाया जा सके या शुरू किया जा सके। चार ऑप्शन है, सही आंसर आपको बताने हैं। चलिए यहाँ पे जो सही आंसर है वो है ऑप्शन ए राजस्थान, यहाँ पे सही आंसर होगा। बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। अगला क्वेश्चन है which of the following state government has launched the mobile app and web portal PR insight. तो किस, अ, कह सकते हैं, अ, राज्य सरकार ने जो है अभी पीआर, अ, जो इनसाइट है इसका मोबाइल एप्लीकेशन और वेब पोर्टल लॉन्च किया है, शुरू किया है। चार ऑप्शन है, सही आंसर बताना है। चलिए इसका सही आंसर जो है ऑप्शन सी है, पंजाब यहाँ पे सही आंसर होगा। बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। अगला क्वेश्चन है which digital asset management platform launched by NITI Aayog CEO. तो नीति आयोग सीईओ के द्वारा कौन सा प्लेटफॉर्म यहाँ पे डिजिटल एसेट मैनेजमेंट प्लेटफॉर्म शुरू किया गया है आपको बताना है। चार ऑप्शन है यहाँ पे। चलिए इसका सही आंसर जो है ऑप्शन सी हो जाएगा, डीजी बॉक्स यहाँ पे सही आंसर है। अगला क्वेश्चन है यहाँ पर India's largest hockey stadium will be set up at. तो इंडिया का सबसे बड़ा जो हॉकी स्टेडियम है वो कहाँ बनेगा आपको बताना है। चार ऑप्शन है यहाँ पर। चलिए इसका सही आंसर जो है ऑप्शन बी है, राउरकेला यहाँ पर ओडिशा के अंदर ये बनेगा। अगला क्वेश्चन है यहाँ पर between which of the which two countries the Indian Union Cabinet has approved signing of revised air service agreement. तो किन देशों के बीच में जो है भारत, अ, यूनियन कैबिनेट जो है यहाँ पर भारतीय यूनियन कैबिनेट उन्होंने यहाँ पर अभी मंजूरी दिया है रिवाइज्ड एयर सर्विस एग्रीमेंट को साइन करने का। चार ऑप्शन है, किन देशों के बीच में ये हुआ है आपको बताना है।
जल्दी से फटाफट से आंसर कमेंट करते जाएं। और बिल्कुल आप किसी भी क्वेश्चन में अगर आपको डाउट लगता है, किसी भी क्वेश्चन में अगर आपको जानना है क्या हुआ, कैसे हुआ, क्यों हुआ उसके बारे में, तो बिल्कुल आप जो है यहाँ पर जो कह सकते हैं हम कि जो आप, अ, प्रीवियस सेशन है आप उसे जरूर से एक बार देखें, क्योंकि वहाँ पर पूरा डिटेल में हमने आंसर करा रखा है। प्लेलिस्ट में आपको जो है जाएंगे तो वहाँ पे current affairs quiz जो शाम के 8 बजे आता है वहाँ पे आपको पूरा, अ, कह सकते हैं, अ, मिल जाएगा। वहाँ पे आप देख सकते हैं, पूरी इन्फॉर्मेशन ले सकते हैं। बेसिकली 1 जनवरी से 15 जनवरी के बीच का जितना भी सेशन है आपको वहाँ पर पूरा आंसर मिल जाएगा। सही आंसर इसका ऑप्शन सी है, अफगानिस्तान और फिलीपींस सही आंसर होगा। बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। Recently John Edrich passed away, he was a, तो जॉन एड्रिक का भी निधन हो गया, वे कौन थे आपको बताना है। चलिए इसका सही आंसर ऑप्शन जो है यहाँ पर सी है, जन, अ, ऑप्शन जो है यहाँ पर बी है, क्रिकेटर थे ये, ऑप्शन बी सही आंसर हो जाएगा। बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। The ministry of corporate affair extended the suspension of insolvency and bankruptcy code till how many month. तो यहाँ पर जो आईबीसी कोड है उसको यहाँ पर बेसिकली जो है अभी, अ, उसका जो अ, सस्पेंशन है उसको भी बढ़ा दिया गया, कितने महीनों के लिए आपको बताना है। चार ऑप्शन है, फटाफट से आंसर कमेंट करते जाए। चलिए इसका सही आंसर ऑप्शन बी होगा, 3 मंथ के लिए यहाँ पे बढ़ाया गया है। अगला क्वेश्चन है यहाँ पर, recently Shamsur Rahman Faruqi passed away, he was a, तो अभी शमशीर, अ, शमसूर रहमान फरूकी का निधन हो गया, वे कौन थे आपको बताना है। चार ऑप्शन है यहाँ पे। चलिए सही आंसर ऑप्शन बी होगा, पोएट यहाँ पे सही आंसर है। बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। Which initiative has introduced by the M O E F C C and W C S to protect great Indian bustard. तो कह सकते हैं ग्रेट इंडियन बस्टर्ड को बचाने के लिए यहाँ पर जो है कौन सा पहल यहाँ पे शुरू किया गया है। चार ऑप्शन है, आपको बताना है। चलिए इसका जो सही आंसर है वो है option A, firefly bird diverter शुरू किया गया है। बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। Boxing day is observed on which date. तो बॉक्सिंग डे कब मनाया जाता है आपको बताना है। चार ऑप्शन है यहाँ पर, तो फटाफट से आंसर कमेंट करते जाएं। चलिए यहाँ पे जो सही आंसर है वो है आपका ऑप्शन सी, छब्बीस जनवरी, छब्बीस दिसंबर यानी 26 दिसंबर यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा। बात करते हैं अगले क्वेश्चन की।
Which of the following states cabinet recently approved a loan waiver up to 50,000 for 9.07 lakh farmer? तो यहाँ पे लगभग 9 लाख किसानों का जो है यहाँ पर पचास हजार रुपए तक का लोन माफ किया गया किस राज्य सरकार के द्वारा? चार ऑप्शन है यहाँ पे, आपको सही आंसर बताना है। चलिए तो बिल्कुल फटाफट से आंसर कमेंट करते जाइए, जो भी आपको सही आंसर लग रहा हो बिल्कुल आप अपना आंसर हर एक क्वेश्चन में दे सकते हैं। सही आंसर इसका ऑप्शन ए है झारखंड, यहाँ पे सही आंसर होगा। बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। Which digital forum was launched by the defence secretary doctor Ajay Kumar? तो डॉक्टर अजय कुमार के द्वारा यहाँ पर कौन सा डिजिटल फोरम लॉन्च किया गया आपको बताना है। चलिए यहाँ पे जो सही आंसर है वो है ऑप्शन ए डीजीएनसीसी। बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। अगला क्वेश्चन है which of the following is also called the brain eating amoeba? तो ब्रेन ईटिंग अमोइबा किसे कहा जाता है आपको बताना है। चार ऑप्शन है, फटाफट से आंसर देते जाएं। सही आंसर जो है ऑप्शन सी होगा, नाइग्लेरिया फ्लोरी यहाँ पे सही आंसर है। बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। अगला क्वेश्चन है which bank has sold entire stake for Cent Bank Home Finance Limited? तो किस बैंक ने जो अभी अपना पूरा जो स्टेक है वो सेंट बैंक होम फाइनेंस का वो बेच दिया है, आपको बताना है। सही आंसर जो है इसका हो जाएगा option D, Central Bank of India ने बेच दिया है। बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। Who among the following will be the youngest mayor in India? तो कौन जो है भारत की यंगेस्ट मेयर कह सकते हैं होने वाली है, सबसे कह सकते हैं युवा मेयर होने वाली है, आपको बताना है। चार ऑप्शन है। सही आंसर जो है ऑप्शन बी होगा, आर्या राजेंद्रन सही आंसर है। बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। Which rail, railway become the first railway zone to use EOTT system in India? तो भारत में कह सकते हैं ईओटीटी सिस्टम यूज करने वाला पहला रेलवे जोन कौन बना है, आपको बताना है। चार ऑप्शन है, बिल्कुल अपना आंसर हर एक क्वेश्चन में दे सकते हैं। चलिए इसका सही आंसर ऑप्शन ए होगा, ईस्ट कोस्ट कोस्ट रेलवे यहाँ पे सही आंसर है। अगला क्वेश्चन है recently Anil Nedum Nedumangad passed away he was. तो अभी अनिल नेदुमनगढ़ का यहाँ पे निधन हो गया, वे कौन थे आपको बताना है। चार ऑप्शन है, फटाफट से आंसर देते जाएं।
तो बिल्कुल अपना आंसर दे सकते हैं, जल्दी से फटाफट से दे अपना आंसर जो भी आपको सही लग रहा है। इसका सही आंसर ऑप्शन डी है, एक्टर थे। बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। How many people have received the first dose of COVID nineteen vaccine in USA? तो अभी जो है कोविड नाइन्टीन वैक्सीन जो है यहाँ पर यूएसए में कितना, कितने लोगों को अभी तक डोज मिला है आपको बताना है। चार ऑप्शन है यहाँ पर, सही आंसर क्या होगा, फटाफट से आंसर देते जाएं। इसका आंसर जो है ऑप्शन ए वन मिलियन सही हो जाएगा। बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। अगला क्वेश्चन है which of the following city recently organised wear a mask campaign in the in distribute free mask to the public. तो कह सकते हैं अभी जो है किस शहर ने वियर अ मास्क कैंपेन चलाया है ताकि जो मास्क है फ्री में दिया जा सके आम जनता को। चार ऑप्शन है, किस शहर में हुआ है आपको बताना है। चलिए इसका सही आंसर ऑप्शन बी होगा, हैदराबाद यहाँ पे सही आंसर है। बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। Who has become the first women bus driver of Jammu and Kashmir? तो जम्मू और कश्मीर की पहली जो कह सकते हैं महिला बस चालक कौन बनी है आपको बताना है। सही आंसर जो होगा वो हो जाएगा ऑप्शन डी पूजा देवी यहाँ पे सही आंसर है। बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। तो अगला क्वेश्चन है recently renowned batik artist Yasala Balaiah passed away, batik art is mainly associated with. तो अभी जो बैतिक आर्टिस्ट है यशाला बलैया उनका निधन हो गया। जो बैतिक आर्ट होता है वो किस से संबंधित है, किस देश से बेसिकली आया है आपको बताना है। चलिए तो यहाँ पे सही आंसर जो है ऑप्शन डी होगा, इंडोनेशिया यहाँ पे सही आंसर है। बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। अगला क्वेश्चन है which two country have signed MOU to boost corporation in steel sector. तो स्टील सेक्टर में यहाँ पर जो कह सकते हैं सेक्टर को बूस्ट करने के लिए, बढ़ावा देने के लिए यहाँ पर किस दो देश ने अभी समझौता किया है, साइन किया है। अब बिल्कुल आपको हर एक क्वेश्चन में पाँच सेकंड का टाइम मिलता है, तो बिल्कुल अपना आंसर हर एक क्वेश्चन में दे सकते हैं। चेक कर सकते हैं कि आपको कितना यहाँ पर याद है, कितने क्वेश्चन जो हमने पहले कराए हैं वो आपको कितना यहाँ पर जो है रिमेंबर है, और आप अपना यहाँ पर आकलन भी लगा सकते हैं, अपना आंसर भी चेक कर सकते हैं। चलिए तो इसका सही आंसर ऑप्शन बी है, इंडिया एंड जापान सही आंसर हो जाएगा। बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। Recently Myanmar's Airforce has decided to buy two Airbus C A S A C nine two C two nine five aircraft from dash to reduce dependence on Chinese armoury. तो अभी जो है म्यांमार यहाँ पर जो दो एयरबस लेने वाला है, किस देश से आपको बताना है। चार ऑप्शन है, फटाफट से आंसर कमेंट करते जाएं।
बिल्कुल, तो जो यहाँ पर सही आंसर जो होगा वो हो जाएगा, यहाँ पर मैं बेसिकली बात चलूँ तो ऑप्शन जो है यहाँ पर ए जो है जॉर्डन यहाँ पे सही आंसर है। बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। अगला क्वेश्चन है who is the new MD and CEO of Yes Security India Limited. तो अभी जो है यस सिक्योरिटी इंडिया लिमिटेड के नए एमडी और सीईओ कौन बने हैं आपको बताना है। चार ऑप्शन है, फटाफट से आंसर देते जाएं। चलिए इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन सी प्रशांत प्रभाकरन यहाँ पे सही आंसर है। अगला क्वेश्चन है recently which which if the following country has adopted the green growth plan to go carbon free by 2050। तो अभी किस देश ने जो है यहाँ पर ग्रीन ग्रोथ प्लान जो है इसको अडॉप्ट किया ताकि 2050 तक वो कार्बन फ्री देश बन जाए। चार ऑप्शन है, आपको बताना है कौन सा आंसर सही होगा और फटाफट से आपको आंसर देना है। बिल्कुल पांच सेकंड के अंदर आप अपना आंसर दे सकते हैं। सही आंसर इसका ऑप्शन जो है यहाँ पर बेसिकली जो ऑप्शन यहाँ पर होगा वो यहाँ पर जो आपका ऑप्शन है एक यहाँ पर एक मिनट, चलिए तो यहाँ पर थोड़ा सा टेक्निकल इशू है, एक मिनट में इसको ठीक कर लेता हूँ। चलिए यहाँ पे जो हम लोग क्वेश्चन पे थे तो इसका सही आंसर जो है यहाँ पर बेसिकली जो ऑप्शन सी है वो यहाँ पर जो है सही हो जाएगा। यहाँ पर जापान यहाँ पे सही आंसर है। बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। अगला क्वेश्चन है according to the report by CRN Indian economy will again overtake the UK to become the fifth largest economy in. तो यहाँ पर यूके से कह सकते हैं आगे पांचवा जो सबसे बड़ा इकोनॉमी भारत बनेगा, कब तक आपको बताना है। सही आंसर जो है ऑप्शन डी है यहाँ पर 2025। बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। अगला क्वेश्चन है which bank's licence has been cancelled by the RBI under the section 22 of the banking regulation act 1914। तो बैंकिंग रेगुलेशन एक्ट के तहत यहाँ पर आरबीआई ने किस बैंक का लाइसेंस कैंसिल किया है? चार ऑप्शन है, सही आंसर बताना है। बिल्कुल आप अपना हर एक क्वेश्चन में आंसर दे सकते हैं। आज जो यहाँ पर रिवीजन सेक्शन चल रहा है एक जनवरी से लेकर के यहाँ पे पंद्रह जनवरी के बीच में जो भी हमने क्वेश्चन कराए हैं यहाँ पर रिवीजन कराए जा रहे हैं। तो आप जो है अपना आंसर हर एक क्वेश्चन में पार्टिसिपेट करके पांच सेकंड के अंदर आपको लगभग टाइम मिलेगा हर एक क्वेश्चन में, क्योंकि लगभग 300 क्वेश्चन है, तो फटाफट से आप अपना आंसर जो है देते जाएं।
चलिए, तो इसका सही आंसर ऑप्शन डी है, सुभद्रा लोकल एरिया बैंक सही आंसर है। बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। अगला क्वेश्चन है INDRA has projected India's GDP growth rate 2022 2021 contracted up to what amount? तो अभी यहाँ पर INDRA ने अभी प्रोजेक्ट किया है भारत का जो जीडीपी वो कितना घटेगा। चार ऑप्शन है, आपको बताना है कितना घटेगा। सही आंसर जो है ऑप्शन ए होगा, 7.8% सही आंसर है। बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। Which of the following place is organizing the music festival Tansen Samaroh? तो तानसेन समारोह फेस्टिवल जो है कहाँ पर ऑर्गेनाइज हुआ है आपको बताना है। चार ऑप्शन है। सही आंसर ऑप्शन डी है, ग्वालियर मध्य प्रदेश में ये हुआ है। बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। Who is the prime minister, new prime minister of parliament of Romania? तो नए प्रधानमंत्री कौन बने हैं रोमानिया के, आपको बताना है। चार ऑप्शन है। सही आंसर ऑप्शन डी है, लुडोविक ऑर्बेन यहाँ पे सही आंसर है। बात करते हैं अगले question, which of the following state cabinet has approved the Dharma Swatantrya bill 2020? तो अभी किस राज्य ने जो है, कह सकते हैं राज्य के यहाँ पर कैबिनेट ने जो है अभी धर्म स्वतंत्रता बिल 2020 लाया है, इसका मंजूरी दिया है। ऑप्शन यहाँ पे जो है बेसिकली जो ऑप्शन सी है मध्य प्रदेश, वो यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा। बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। अगला क्वेश्चन है, which state government has launched career portal for their student? तो किस आ, कह सकते हैं अभी राज्य ने जो है अपना जो बच्चे हैं, जो वहाँ के छात्र हैं, उनके लिए कैरियर पोर्टल ये लाया है। चार ऑप्शन है, सही आंसर आपको बताना है। सही आंसर ऑप्शन डी है, ओडिशा यहाँ पर सही आंसर होगा। बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। North East got its first ever statue of former Prime Minister Atal Bihari Vajpayee installed at zero point of the East-West corridor in dash district. तो अभी जो है अपना जो नॉर्थ ईस्ट है उसको यहाँ पर पहला कह सकते हैं स्टैचू जो है वो मिला है। पहला जो यहाँ पर प्रधानमंत्री, जो हमारे पूर्व प्रधानमंत्री थे अटल बिहारी वाजपेयी, उनका यहाँ पर स्टैचू जो है लगाया गया है किस जिले में? चार ऑप्शन है, सही आंसर आपको बताना है। सही आंसर ऑप्शन जो है ए होगा, चाचर यहाँ पर जो है सही आंसर है। बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। अगला क्वेश्चन है, Reliance Industry Limited will build what its claim to be world's largest zoo in. तो अभी जो है रिलायंस इंडस्ट्री लिमिटेड जो है अपना सबसे बड़ा कह सकते हैं दुनिया का जू यहाँ पर चिड़ियाघर बनाने वाली है, किस जगह पे आपको बताना है। सही आंसर जो है यहाँ पर ऑप्शन जो है आपका जो ए है गुजरात सही आंसर है। बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। Which mobile application has been launched by the union minister Thaawarchand Gehlot? तो थावरचंद गहलोत ने कौन सा मोबाइल एप्लीकेशन लॉन्च किया है आपको बताना है।
सही आंसर जो है ऑप्शन बी होगा, स्वतंत्र स्वच्छता अभियान यहाँ पर सही आंसर है। बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। Which of the following country plan to have first nuclear reactor on the moon by the end of 2026? तो किस देश ने अभी यहाँ पर प्लान किया है कि उसका जो पहला न्यूक्लियर रिएक्टर है वो चाँद पर जाएगा 2026 तक? चार ऑप्शन है, सही आंसर आपको बताना है। इसका जो सही आंसर है वो हो जाएगा ऑप्शन डी यूएसए यहाँ पर सही, यूएस जो है यहाँ पर यूएसए सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है, in which high court the CJI Sharad Arvind Bobde has inaugurated e Seva Kendra? तो किस हाई कोर्ट में यहाँ पर जो है chief justice of India Sharad Bobde ने अभी ई सेवा केंद्र का शुभारंभ किया है? सही आंसर जो है ऑप्शन यहाँ पर डी है, त्रिपुरा यहाँ पे सही आंसर है। बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। The OTT Filmfare Award 2020 was given recently to which series? तो अभी ओटीटी फिल्म फेयर अवार्ड 2020 जो है किसे दिया गया आपको बताना है। चार ऑप्शन है। सही आंसर जो है यहाँ पर आपका जो ऑप्शन सी है पाताल लोक यहाँ पे सही आंसर होगा। बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। अगला क्वेश्चन है यहाँ पर, Indian Railways PSU Rail Vikas Nigam Limited has commission Marath Marathwada rail fact coach factory in. तो अभी जो है जो इंडियन रेलवे की पीएसयू है रेल विकास निगम लिमिटेड, उसको यहाँ पर जो है अभी मराठवाड़ा रेल कोच फैक्ट्री जो यहाँ पर कह सकते हैं यहाँ पर बैठाने की घोषणा की गई है किस जिले में? सही आंसर जो है इसका हो जाएगा आपका जो ऑप्शन सी है लातूर यहाँ पे सही आंसर है। बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। Under which mission India has send flood support to Vietnam? तो किस मिशन के तहत भारत ने वियतनाम को यहाँ पर कह सकते हैं फ्लड सपोर्ट दिया है? सही आंसर जो है ऑप्शन डी है मिशन सागर थ्री यहाँ पे सही आंसर है। बात करते हैं अगले question. Recently Amit Shah inaugurated the e office and Thoubal multipurpose project in. तो यहाँ पर अमित शाह ने अभी ई प्रोजेक्ट और टॉबल मल्टीपर्पज प्रोजेक्ट जो है कहाँ पर शुरू किया आपको बताना है। चार ऑप्शन है, फटाफट से आंसर देते जाएं।
सही आंसर जो है यहाँ पर वो हो जाएगा आपका जो ऑप्शन ए है मणिपुर, यहाँ पे सही आंसर है। बात करते हैं अगले question. Which public sector company has received best company promoting sports award 2020? तो किस, अ, कह सकते हैं पब्लिक सेक्टर कंपनी को अभी best company, uh, promoting sports award दिया गया है? चार ऑप्शन है, सही आंसर आपको बताना है। सही आंसर जो है ऑप्शन ए होगा, airforce sports control board यहाँ पे सही आंसर है। बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। Recently John Huber, also known as Luke Harper and Brodie Lee, passed away, he was. तो अभी जॉन ह्यूबर का निधन हो गया, वे कौन थे आपको बताना है। चार ऑप्शन है, फटाफट से आंसर देते जाएँ। चलिए इसका जो सही आंसर यहाँ पे बेसिकली मैं बता चलूँ तो यहाँ पर जो सही आंसर इसका होगा वो यहाँ पर हो जाएगा ऑप्शन सी, रेसलर यहाँ पे सही आंसर होगा। बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। क्वेश्चन है यहाँ पर India's first lithium refinery has been set up in which state. तो भारत का पहला जो, अ, कह सकते हैं लिथियम रिफाइनरी है वो कहाँ पे, अ, ब-, बनने वाला है, कहाँ पे बैठेगा, कहाँ पे शुरू होगा, आपको बताना है। चार ऑप्शन है। सही आंसर जो है इसका ऑप्शन ए होगा, गुजरात यहाँ पे सही आंसर है। बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। Recently, the Ministry of Road Transport and Highway has extended the validity of vehicular document till. तो अभी जो यहाँ पर कह सकते हैं Ministry of Road Transport and Highway है, उन्होंने अभी जो व्हीकुलर डॉक्यूमेंट है उसकी वैलिडिटी को अभी बढ़ा दिया है, कब तक? चलिए तो सही आंसर जो है यहाँ पर ऑप्शन जो है सी हो जाएगा, थर्टी फर्स्ट मार्च 2021 सही आंसर है। बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। Which article is related to the education educational institute of minority only. तो किस आर्टिकल में यहाँ पर जो है, अ, अ, कह सकते हैं, कहा गया है कि जो एजुकेशनल इंस्टीट्यूट है माइनॉरिटी के लिए केवल वो बनाया जा सकता है। चार ऑप्शन है, सही आंसर आपको बताना है। सही आंसर जो ऑप्शन डी होगा, आर्टिकल 30 यहाँ पे सही आंसर है। बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। BMW want roughly every fifth car it sell to be powered by electric engine by which year as, uh, compared to about 8% in 2020। तो यहाँ पर BMW चाहता है कि कितने, अ, क-, कब से जो है उसका इलेक्ट्रिक कार जो जितना भी कह सकते हैं जितना भी वो कार बेचेगा उसका हर कार जो पांचवा बिकेगा उसमें इलेक्ट्रिक इंजन होना चाहिए। तो कब तक ये निर्णय कह सकते हैं, कब तक इस टारगेट को पूरा करना है आपको बताना है। चार ऑप्शन है।
सही आंसर ऑप्शन सी है 2023 यहाँ पे सही आंसर है। तो बिल्कुल आप अपना हर एक क्वेश्चन में पार्टिसिपेट कर सकते हैं, जिसे भी क्वेश्चन में आपको डाउट है हमारा प्रीवियस सेक्शन देख सकते हैं, क्योंकि आज यहाँ पर जो है करंट अफेयर का रिवीजन सेक्शन चल रहा है एक जनवरी से पंद्रह जनवरी के बीच वाला। अगला क्वेश्चन है, which of the following Indian state has decided to include the history of Sikh gurus in school curriculum. तो अभी स्कूल पाठ्यक्रम में यहाँ पर सिख गुरु का जो इतिहास है उसको शामिल किया जाएगा किस राज्य के द्वारा? चार ऑप्शन है, आपको सही आंसर बताना है। चलिए यहाँ पे सही आंसर जो है इसका ऑप्शन बी होगा, उत्तर प्रदेश सही आंसर है। बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। अगला क्वेश्चन है यहाँ पर, recently the tribal area of Johar has earn a tag of mini Mahabaleshwar of cultivating. तो अभी जो कह सकते हैं जौहर यहाँ पर जो ट्राइबल एरिया है उसको अभी मिनी महाबलेश्वर के टैग से यहाँ पर सम्मानित किया गया है किस चीज की खेती के लिए? सही आंसर जो है यहाँ पर ऑप्शन ए होगा, स्ट्रॉबेरी यहाँ पे सही आंसर है। अगला क्वेश्चन है यहाँ पर, recently Sunil Kothari passed away, he was a. Sunil Kothari का निधन हो गया, वे कौन थे आपको बताना है। सही आंसर जो है ऑप्शन ए होगा, हिस्टोरियन यहाँ पे सही आंसर है। बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। Which application and web portal has been launched by the MOHUA Hardeep Singh Puri for management of GOI state service. तो अभी जो है यहाँ पे हरदीप सिंह पुरी ने जो है जितने भी गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के स्टेट सर्विस है उसको मैनेजमेंट के लिए एक ऐप निकाला है, वेब पोर्टल निकाला है। क्या नाम है उसका आपको बताना है, चार ऑप्शन है। सही आंसर जो है ऑप्शन डी होगा, ई संपदा यहाँ पे सही आंसर है। अगला क्वेश्चन है, which of the following state will take punitive action against owner of vehicle with caste sticker. तो यहाँ पर जो भी वाहन के मालिक हैं जिनके ऊपर कास्ट स्टिकर जो लगा होगा, जातिवाद का जो स्टिकर होगा, उस पर जो यहाँ पर एक स्ट्रिक्ट एक्शन लिया जाएगा किस राज्य के द्वारा? चार ऑप्शन है, सही आंसर आपको बताना है। सही आंसर इसका ऑप्शन सी होगा, उत्तर प्रदेश यहाँ पे सही आंसर है। अगले क्वेश्चन पे आते हैं, who is the author of the book titled in pursuit of justice and autobiography. तो इस बुक के लेखक कौन है आपको बताना है। सही आंसर इसका आपको बताना है जल्दी से फटाफट से, बिल्कुल अपना आंसर हर एक क्वेश्चन में दे सकते हैं। चलिए इसका सही आंसर ऑप्शन बी है, राजेंद्र सच्चर यहाँ पर जो है सही आंसर है। अगला क्वेश्चन है, who among the following has won the Rachael Heyhoe Flint award for ICC female cricket of the decade. तो रसेल हीहोई फ्लिंट अवार्ड जो है ICC female cricketer of the decade किसे दिया गया है? चार ऑप्शन है।
चलिए यहाँ पे सही आंसर जो है ऑप्शन जो है बी हो जाएगा, एलिस पेरी यहाँ पे सही आंसर है। बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। अगला क्वेश्चन है India ranked at which place in the list of countries with most publication of AI from 2015 to 2019। तो 2015 से 2019 में सबसे ज्यादा एआई पब्लिकेशन के मामले में भारत कौन से स्थान पर आया है, आपको बताना है। चलिए यहाँ पे सही आंसर जो है ऑप्शन सी है, थर्ड यहाँ पे आया है। अगला क्वेश्चन है who is the new chief secretary of Odisha. तो न्यू चीफ सेक्रेटरी कौन बने ओडिशा के, आपको बताना है। चार ऑप्शन है। चलिए इसका सही आंसर जो है आपका ऑप्शन सी होगा, सुरेश चंद्रा महापात्रा सही आंसर है। अगला क्वेश्चन है यहाँ पर, Union health minister Harshvardhan inaugurated first, first pneumococcal conjugate vaccine. तो यहाँ पर जो पहला कह सकते हैं जो न्यूमोकोको कोकल कॉन्जुगेट वैक्सीन है उसका यहाँ पे आरंभ कह सकते हैं उद्घाटन किया गया है। इसका नाम आपको बताना है क्या है। चार ऑप्शन है यहाँ पर। सही आंसर ऑप्शन सी होगा, निमोनो निमोसील यहाँ पे सही आंसर है। बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। As North India braces for serves cold wave, IMD is asking people to avoid consumption of dash to protect themselves from hypothermia. तो यहाँ पर जो है कह सकते हैं बेसिकली जो अ, अभी आईएमडी है उन्होंने कहा है कि जो भी नॉर्थ इंडिया में रहते हैं उनको यहाँ पर क्या चीज़ का कंजप्शन नहीं करना चाहिए ताकि वो हाइपोथर्मिया से बच सके। चार ऑप्शन है, सही आंसर आपको बताना है। चलिए इसका सही आंसर जो है ऑप्शन सी है, अल्कोहल यहाँ पे सही आंसर है। बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। तो अगला क्वेश्चन है यहाँ पे, what is price is fix for the gold bond during the subscription of period sovereign gold bond scheme 2020-2021। तो यहाँ पर जो है अभी कह सकते हैं जो गोल्ड बॉन्ड स्कीम लाया गया 2020-21 का, इसका क्या फिक्स प्राइस रखा गया आपको बताना है। चार ऑप्शन है।
चलिए इसका सही आंसर जो ऑप्शन डी होगा, 5000 पर ग्राम सही आंसर है। बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। Recently, the center has lifted the ban on the export of dash with the effect from 1 January 2021. तो अभी जो केंद्र है उन्होंने <clears throat> उन्होंने जो यहाँ पर 1 जनवरी से किस चीज़ पे प्रतिबंध हटा लिया है, सही आंसर आपको बताना है। चलिए इसका सही आंसर जो ऑप्शन बी है, ओनियन यानी प्याज पे से हटाया गया है। <clears throat> बात करते हैं अगले question, Holy Innocent Day is observed on which day. तो होली इनोसेंट डे जो है कब मनाया जाता है आपको बताना है। सही आंसर जो है यहाँ पर आपको बेसिकली जल्दी से फटाफट से बताना है कौन सा आंसर सही होगा। चलिए यहाँ पे सही आंसर ऑप्शन ए है, 28 दिसंबर को मनाया जाता है। बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। Who has signed Tibetan policy and support act stalls China from installing their own Dalai Lama. तो यहाँ पर जो है अभी किसने जो है तिब्बतन पॉलिसी सपोर्ट एक्ट को साइन किया है, बेसिकली आपको बताना है। चार ऑप्शन है और सही आंसर जो यहाँ पर ऑप्शन ए हो जाएगा, डोनाल्ड ट्रंप। बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। Who among the following has won the Sir Garfield Sobers Award for ICC Male Cricketer of the Decade? तो किसे जो अभी सर गारफील्ड सोबर्स अवार्ड से सम्मानित किया गया है ICC male cricket of the decade के तौर पर? चलिए सही आंसर जो है ऑप्शन यहाँ पर बी है, विराट कोहली सही आंसर है। अगले क्वेश्चन पे आते हैं। In which state new Bhaupur Khurja section is inaugurated. तो किस आ, कह सकते हैं यहाँ पर बेसिकली जो राज्य में जो है भावपुर खुर्जा सेक्शन जो है उसको शुरू किया गया है। चलिए इसका सही आंसर जो है यहाँ पर ऑप्शन ए है, उत्तर प्रदेश सही आंसर है। बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। अगला क्वेश्चन है, who among the following has won the player of the century at Globe Soccer Award. तो अभी जो यहाँ पे आपको बताना है कि किसने जो है यहाँ पर प्लेयर ऑफ द सेंचुरी कह सकते हैं अवार्ड जीता है ग्लोबल सॉकर अवार्ड्स में। सही आंसर ऑप्शन बी है, क्रिस्टियानो रोनाल्डो। बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। First academic session of IIIT Vadodara international campus was inaugurated in which union territory. तो triple IT Vadodara international campus कौन से आ, कह सकते हैं किस जगह पर जो है किस यूनियन टेरिटरी में इसका शुरुआत हुआ है पहला एकेडमिक सेशन का। चार ऑप्शन है, सही आंसर आपको बताना है।
चलिए सही आंसर जो है यहाँ पर ऑप्शन ए हो जाएगा, दीव आंसर सही है। बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। Which of the following countries is developing wooden satellite to prevent space junk? तो स्पेस जंक से बचने के लिए कौन सा देश जो है अभी वुडन सैटेलाइट बना रहा है? चार ऑप्शन है, सही आंसर आपको बताना है। चलिए सही आंसर जो है ऑप्शन बी है, जापान यहाँ पे सही आंसर होगा। अगले क्वेश्चन पे आते हैं। Which state government has borrowed rupees two thousand seventy seven hundred thirty one crore more post ease of doing business reform? तो कह सकते हैं ईज ऑफ डूइंग बिजनेस में बदलाव लाने के बाद किसने, किस राज्य सरकार ने अभी दो, अ, सत्ताईस सौ करोड़ लगभग जो है यहाँ पर, अ, बोरो किया है, मार्केट से बेसिकली उठाया है। तो यहाँ पे जो सही आंसर इसका होगा वो हो जाएगा आपका ऑप्शन ए, राजस्थान यहाँ पे सही आंसर है। बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। Which city's municipal corporation has been selected as the best performing civic body in India? तो बेसिकली यहाँ पर जो है किस, अ, कह सकते हैं राज-, अ, शहर के म्युनिसिपल कॉरपोरेशन को बेस्ट परफॉर्मिंग सिविक बॉडी, अ, के तौर पर यहाँ पे चुना गया है। चलिए सही आंसर जो ऑप्शन सी है, ग्रेटर कैल, अ, विशाखापट्टनम जो यहाँ पे सही आंसर है। अगले क्वेश्चन पे आते हैं। India, the India's first pollinator park has been inaugurated in which state? तो भारत का पहला जो पॉलिनेटर पार्क है वो किस, अ, कह सकते हैं जो राज्य में यहाँ पर उद्घाटन किया गया इसका। <clears throat> चलिए सही आंसर जो ऑप्शन सी होगा यहाँ पे उत्तराखंड सही आंसर है। बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। Recently Pierre Cardin passed away, he was, तो पैरी कार्डिन का निधन हो गया, वे कौन थे आपको बताना है। चलिए सही आंसर जो है यहाँ पर ऑप्शन सी होगा, फैशन डिजाइनर यहाँ पे बिल्कुल सही आंसर है। बात करता हूं मैं अगले क्वेश्चन की। ISRO is developing which technology for its human space flight mission? तो अभी जो है इसरो अपने ह्यूमन, अ, कह सकते हैं जो स्पेस फ्लाइट मिशन है उसके लिए कौन सा कह सकते हैं टेक्नोलॉजी डेवलप कर रहा है।
सही आंसर जो है ऑप्शन ए है, ग्रीन प्रोपल्सन। बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। Who among the following has won DRDO scientist of the year award? तो scientist of the year award जो है बेसिकली किसे दिया गया आपको बताना है। चार ऑप्शन है यहाँ पर। सही आंसर ऑप्शन बी है हेमंत कुमार पांडे। बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। तो अगला क्वेश्चन है, the first international day of epidemic preparedness day is celebrated on which date? तो पहला इंटरनेशनल डे ऑफ कह सकते हैं पेंडेमिक प्रिपेयर्डनेस जो है यहाँ पर कब मनाया गया? चार ऑप्शन है, सही आंसर बताना है। सही आंसर ऑप्शन ए होगा यहाँ पर 27 दिसंबर 2020 सही आंसर है। बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। Recently AU Small Finance Bank has partnered with dash to offer life insurance solution. तो AU finance small finance bank ने अभी किसके साथ साझेदारी की है आपको बताना है इंश्योरेंस सॉल्यूशन के लिए। सही आंसर ऑप्शन ए होगा आईसीआईसीआई प्रूडेंशियल लाइफ इंश्योरेंस। बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। Which country will replace the US as the world largest economy by 2028? तो कौन सा देश जो है अभी कहते हैं 2028 तक जो है यूएस को यहाँ पर यूएस से आगे निकल जाएगा। तो यहाँ पर कह सकते हैं चार ऑप्शन है, कौन लार्जेस्ट बन जाएगा यहाँ पे इकोनॉमी में। तो सही आंसर ऑप्शन बी होगा चाइना, बिल्कुल सही आंसर है। बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। India will carry out Skyros war game with. तो इंडियन जो है यहाँ पर बेसिकली अभी स्काईरोस वार गेम कह सकते हैं इन्होंने अभी किया है किसके साथ में? सही आंसर जो है यहाँ पर वो हो जाएगा ऑप्शन डी फ्रांस। अगले क्वेश्चन पे आते हैं। New government tool room and training centre will be establish in different part of which state to impart training in different skill. तो अभी जो है आ, कह सकते हैं न्यू गवर्नमेंट टूल रूम जो है और इसके अलावा ट्रेनिंग सेंटर जो है यहाँ पर इस्टेब्लिश किया जा रहा है अलग अलग पार्ट में किस राज्य के। चार ऑप्शन है, सही आंसर बताना है।
सही आंसर ऑप्शन बी है यहाँ पर कर्नाटका सही आंसर है। अगले पे आते हैं क्वेश्चन पे। Which bank has collaborated with Google Pay to offer FASTag? तो किस बैंक ने अभी गूगल पे के साथ मिलकर के फास्टैग के लिए यहाँ पे समझौता यहाँ पर कोलैबोरेट किया है? चलिए सही आंसर जो है ऑप्शन बी है, आईसीआईसीआई बैंक यहाँ पे सही आंसर है। अगले क्वेश्चन पे आते हैं, which state has been declared a disturb area for six month six more month? तो किस राज्य को अभी यहाँ पर छह और महीने के लिए यहाँ पर डिस्टर्ब एरिया घोषित किया गया है? सही आंसर आपको बताना है। चलिए सही आंसर जो है ऑप्शन यहाँ पर जो है बी हो जाएगा, नागालैंड। अगले पे आते हैं तो अगला क्वेश्चन है, in which state Portulaca lalji a new species of wild sun rose has been discovered? तो एक नया प्रजाति वाइल्ड सन रोज का यहाँ पर पाया गया है पोर्टुलाका लालजी, किस राज्य में? सही आंसर जो है यहाँ पे ऑप्शन सी है, आंध्र प्रदेश। अगले पे आते हैं तो अगला क्वेश्चन है, which bank has launch the digital lending platform to allow its gets loan in digital way? तो किसने जो है अभी यहाँ पर डिजिटल लेंडिंग प्लेटफॉर्म यहाँ पर शुरू किया है ताकि जो डिजिटल वे में लोन दिया जा सके? सही आंसर जो है यहाँ पर ऑप्शन जो है आपका जो यहाँ पर ए है, बैंक ऑफ बड़ौदा सही आंसर है। बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। अगला क्वेश्चन है, the Indian Navy has inducted how many sets of 10 metre short span bridges? तो भारतीय सेना ने जो है अभी कितना यहाँ पर 10 मीटर शॉर्ट स्पैन ब्रिज यहाँ पर शामिल किया है, आपको बताना है। सही आंसर ऑप्शन बी है, तीन यहाँ पे सही आंसर होगा। बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। In the twelfth edition of World Economic League table 2021 India ranked at which place? तो बारहवां यहाँ पर संस्करण हुआ वर्ल्ड इकोनॉमिक लीग टेबल 2021 का, भारत का कौन सा स्थान है आपको बताना है। सही आंसर ऑप्शन जो बी है, सिक्स यहाँ पे सही आंसर है। बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। Who is the author of the book titled Element of the Quantitative Genetics a Conceptual Approach? तो इस बुक के लेखक कौन है आपको बताना है। चार ऑप्शन है।
सही आंसर जो है यहाँ पर ऑप्शन ए होगा, डॉक्टर स्तुति शर्मा यहाँ पे सही है। अगला क्वेश्चन है, which bank has introduced its positive pay system to make cheque payment secure? तो अभी जो है किसने जो है अभी पॉजिटिव पे सिस्टम यहाँ पर शुरू किया ताकि जो चेक पेमेंट सिक्योर बनाया जा सके? सही आंसर जो है ऑप्शन डी है, एसबीआई बैंक। अगला क्वेश्चन है यहाँ पर, nuclear fusion plant aim to commercialise commercialise nuclear fusion for power production by which year? तो अभी जो न्यूक्लियर फ्यूजन प्लांट है उन्होंने कह सकते हैं जो उसका कह सकते हैं उसका कमर्शलाइजेशन है या कमर्शलाइज करना है उसको न्यूक्लियर फ्यूजन को, ताकि उससे पावर प्रोड्यूस किया जा सके कब तक? चलिए सही आंसर जो है ऑप्शन ए होगा 2035। अगला क्वेश्चन है यहाँ पर, who has set a new world record for fusion? तो किसने जो है अभी फ्यूजन के लिए नया वर्ल्ड रिकॉर्ड यहाँ पे कह सकते हैं बनाया है? सही आंसर जो है यहाँ पर ऑप्शन डी है, के स्टार। <clears throat> आते हैं अगले क्वेश्चन पर। तो अगला क्वेश्चन है, India Indian has ordered 1580 artillery guns from which country? तो 1580 आर्टिलरी गन जो है किस देश को ऑर्डर दिए गए हैं या फिर किस ऑर्डर जो है दिया गया है किस देश को? सही आंसर ऑप्शन जो है ए है, इजराइल सही आंसर है। अगले पे आते हैं तो अगला क्वेश्चन है, which organisation permits banking unit to transfer of assets through participation of agreement? तो कह सकते हैं बेसिकली जो है किस संगठन ने जो अभी यहाँ पर मंजूरी दिया ताकि जो बैंकिंग यूनिट है वो अपना आ, कह सकते हैं ट्रांसफर कर सके एसेट्स को एग्रीमेंट के जरिए। चलिए फटाफट से आंसर कमेंट करते जाएं। सही आंसर ऑप्शन सी है I F S E A. अगले पे आते हैं तो अगला क्वेश्चन है, which country signed an agreement on free trade with Vietnam? तो फ्री ट्रेड वियतनाम के साथ करने के लिए किसने अभी यहाँ पर जो है एग्रीमेंट किया है? सही आंसर जो है यहाँ पर आपका हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन बी जो है यूनाइटेड किंगडम सही आंसर है। अगले क्वेश्चन पे आते हैं, how many state has conducted a dry run corona virus vaccine? तो कितने राज्यों में जो है अभी ड्राई रन कोरोना वैक्सीन किया गया था सबसे पहले आपको बताना है।
सही आंसर जो है यहाँ पे ऑप्शन बी होगा, यहाँ पर फोर यहाँ पे सही आंसर है। अगले क्वेश्चन पे आते हैं। B S S U K M and K J K N K J biofuel partner to set up India's first ethanol plant under PPP model in which state. तो यहाँ पर जो है बेसिकली अभी जो बायोफ्यूल पार्टनरशिप किया गया है ताकि जो भारत का पहला इथेनॉल प्लांट है वो यहाँ पर सेट किया जा सके किस राज्य के अंदर। सही आंसर जो है यहाँ पर ऑप्शन बी जो है छत्तीसगढ़ सही आंसर हो जाता है। अगले क्वेश्चन पे आते हैं। Who has developed the quantum random number generator. तो क्वांटम रैंडम नंबर जनरेटर किसने अभी डेवलप किया है बताना है आपको। सही आंसर जो है ऑप्शन सी हो जाएगा, डीआरडीओ सही आंसर है। बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। How many tons of organic certified moringa powder was sent to the unify, uni, United States through the air consignment in December 2022, 2020? तो यहाँ पर 2020 में जो है दिसंबर के महीने में कितना टन या फिर कितना जो है यहाँ पर मोरिंगा पाउडर बेसिकली बेचा गया आपको बताना है अमेरिका। चलिए सही आंसर जो है यहाँ पर ऑप्शन सी है, दो टन यहाँ पे सही आंसर है। बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। Which authority will organize the Gender Park second edition of ICGE 2? तो कौन सी यहाँ पर अथॉरिटी जो है वो ऑर्गेनाइज करने वाली जेंडर पार्क सेकेंड एडिशन को आपको बताना है। सही आंसर जो है इसका हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन बी यूएन वुमेन सही आंसर है। अगले क्वेश्चन पे आते हैं। Which state will set up a memorial in honour of the all Covid warrior who sacrificed their lives fighting the deadly virus. तो अभी जो है किस राज्य सरकार ने यहाँ पे स्मारक बनाने की घोषणा की, जितने भी लोग यहाँ पर जो है आ, कह सकते हैं यहाँ पर जो जिनका डेथ हो गया है कोविड वॉरियर्स का, उनके लिए। तो सही आंसर इसका जो हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन, तो यहाँ पर ऑप्शन है सी, वो यहाँ पर सही हो जाएगा ओडिशा। अगला क्वेश्चन है यहाँ पर, which of the following has cleared the Pfizer BioNTech corona virus vaccine for emergency use. तो किसने अभी मंजूरी दिया है फाइजर बायोएनटेक को यहाँ पर इमरजेंसी यूज करने के लिए?
सही आंसर जो है यहाँ पर ऑप्शन सी हो जाएगा, डब्ल्यू एच ओ यानी वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन यहाँ पे सही आंसर है। अगले क्वेश्चन पे आते हैं, at which place the of the South Delhi Municipal Corporation opened its toy bank. तो अभी जो है किस साउथ दिल्ली के कह सकते हैं किस जगह पर जो है यहाँ पर म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन ने टॉय बैंक शुरू किया है। चलिए तो सही आंसर जो है यहाँ पर बेसिकली मैं बता चलूँ तो ऑप्शन जो ए होगा वो यहाँ पर सही आंसर है, नजफगढ़ यहाँ पे सही आंसर है। बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। By which rocket Indian satellite is to carry name of common people in space. तो किस रॉकेट की मदद से जो है भारत का जो आम आदमी का नाम है वो चांद में जा रहा है या फिर स्पेस में जा रहा है। चलिए सही आंसर जो है ऑप्शन यहाँ पर सी होगा, P S L V C fifty one सही आंसर है। अगले क्वेश्चन पे आते हैं, which insurance company has partnered with Jammu and Kashmir government for P M J Sehat. तो पी एम जे सेहत के लिए यहाँ पर किस कंपनी ने अभी यहाँ पर साझेदारी किया है जम्मू एंड कश्मीर गवर्नमेंट के साथ में। सही आंसर जो है यहाँ पर बेसिकली मैं बता चलूँ तो ऑप्शन जो है यहाँ पर ए जो है वो सही है, बजाज आलियांज जनरल इंश्योरेंस। अगले क्वेश्चन पे अब आते हैं, Who inaugurated the virtual Agri Hackathon 2020 in the December in New Delhi in December 2020? तो अभी जो है यहाँ पर आ, कह सकते हैं किसने जो है वर्चुअल एग्री हैकाथॉन 2020 का यहाँ पर आ, कह सकते हैं जो उद्घाटन है वो किया था। चलिए तो बहुत सारे बच्चों का आंसर आया है यहाँ पर। आ, बात करते हैं सही आंसर की। सही आंसर ऑप्शन यहाँ पर जो सी होगा वो यहाँ पर सही आंसर होगा, नरेंद्र सिंह तोमर सही आंसर है। बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। Archaeologist excavate fast food centre at which place. तो अभी जो है जो यहाँ पर आर्कियोलॉजिस्ट है यहाँ पर उन्होंने अभी फास्ट फूड सेंटर जो है निकाला है कहाँ से। चलिए सही आंसर जो है यहाँ पे ऑप्शन डी होगा, पॉम्पी सही आंसर है। अगले क्वेश्चन पे आते हैं, Who formally launched the IF government governance governance e portal e office portal in the New Delhi in December 2020? तो यहाँ पर जो है अभी किसने जो है I F E governance portal जो है आ, कह सकते हैं इसको शुरू किया है।
सही आंसर जो है इसका ऑप्शन यहाँ पर डी होगा, आर के एस भदौरिया। बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। तो अगला जो क्वेश्चन है यहाँ पर वो है who has partnered with IIT Delhi to set up design and innovation lab for rural entrepreneur। तो अभी जो है आईआईटी दिल्ली के साथ किसने यहाँ पर कह सकते साझेदारी किया ताकि जो रूरल एंटरप्रेन्योर है उनको यहाँ पर डिज़ाइन और इनोवेशन लैब दिया जा सके। चलिए सही आंसर जो है यहाँ पर ऑप्शन बी होगा, द कॉमन सर्विस सेंटर। बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। PM Modi will lay the foundation stone of the permanent campus of the which of the following IIM in January 2021। तो अभी जो यहाँ पर प्रधानमंत्री मोदी ने किसका यहाँ पर कह सकते हैं, किस आईआईएम का परमानेंट कैंपस का यहाँ पे कह सकते हैं आधारशिला रखा है। तो यहाँ पर जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन सी, आईआईएम संबलपुर सही आंसर है। अगले क्वेश्चन पे आते हैं। Which bank has partnered with RuPay to launch uh, in uh, payment solution in association with Pay Nearby? तो पे नियर बाई के साथ मिलकर के किस बैंक ने अभी रुपए का के साथ मिलकर के जो यहाँ पर uh, कह सकते हैं पेमेंट सॉल्यूशन uh, कह सकते हैं इसको शुरू किया है। सही आंसर जो है ऑप्शन डी है, आरबीएल बैंक यहाँ पे सही आंसर हो जाता है। अब बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। तो अगला क्वेश्चन यहाँ पर the Brahmaputra Amantran Abhiyan is to be held in which two state. तो ब्रह्मपुत्रा आमंत्रण अभियान जो है किस दो राज्यों में शुरू हुआ है? चलिए तो यहाँ पे जो सही आंसर है वो है ऑप्शन बी, अरुणाचल प्रदेश और असम सही आंसर हो जाएगा। अगले क्वेश्चन पे आते हैं। Defence ministry has signed a contract with which of the following for procurement of 10 Lynx U2 fire control system for frontline warship of Indian Navy. तो यहाँ पर जो है अभी 10 Lynx U2 fire control system जो है वो भारतीय Navy ने किस देश से कह सकते हैं, किससे जो है यहाँ पर बेसिकली अभी साइन किया है कह सकते हैं प्रोक्योरमेंट के लिए उसके। तो सही आंसर जो है ऑप्शन यहाँ पे सी है, भारत इलेक्ट्रॉनिक लिमिटेड। बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। Which state has unveiled its solar power policy 2021? तो किस राज्य ने अभी सोलर पावर, पावर पॉलिसी 2021 को यहाँ पर कह सकते हैं अभी अनवील किया है?
चलिए, तो सही आंसर इसका आपको बताना है। सही आंसर ऑप्शन जो है सी है, गुजरात यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा। बात करते हैं अब अगले क्वेश्चन की। President Ramnath Kovind has appointed Doctor Justice S Muralidhar as the justice of which high court. तो अभी जो है जस्ट मुरलीधर को जो है किस हाई कोर्ट का यहाँ पर जो कह सकते हैं जज बनाया गया है, चीफ जस्टिस बनाया गया है। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो यहाँ पर जो बेसिकली सही आंसर होगा वो ऑप्शन ए होगा, ओडिशा। बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। Who has launched India's first remote monitoring system of gas turbine? तो किसने जो है अभी पहला रिमोट मॉनिटरिंग सिस्टम जो यहाँ पे बनाया है, शुरू किया है गैस टरबाइन के लिए? चलिए, तो सही आंसर जो है यहाँ पर ऑप्शन बी है, आईओसीएल यहाँ पे सही आंसर हो जाता है। अगले क्वेश्चन पे आते हैं। In which state first rice ATM has to be set up? तो पहला जो यहाँ पर कह सकते हैं किस राज्य में जो है पहला राइस एटीएम जो है यहाँ पर बनाया जाएगा? सही आंसर जो है यहाँ पर ऑप्शन डी हो जाएगा, कर्नाटका सही आंसर है। बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। अगला क्वेश्चन है, India's railways new Vistadome coach have been manufactured at. तो भारतीय रेलवे का नया विस्टाडोम कोच जो है वो कहाँ पे बन रहा है, आपको बताना है। सही आंसर जो है ऑप्शन यहाँ पर आ, कह सकते हैं डी होगा, इंटीग्रल कोच फैक्ट्री चेन्नई यहाँ पे सही आंसर है। अगले क्वेश्चन पे आते हैं। Who has become a member of IOSCO? तो कह सकते हैं इसका कौन मेंबर बना है आपको बताना है। तो सही आंसर ऑप्शन बी है, IFSCA। बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। Niranjan Banodkar has been appointed as the new group chief financial officer of. तो यहाँ पर जो है अभी निरंजन बनोटकर जो है वो यहाँ पर कह सकते हैं नए ग्रुप चीफ ऑफ जो है यहाँ पर फाइनेंशियल ऑफिसर का वो यहाँ पर कह सकते हैं बेसिकली किससे बनाया गया आपको बताना है।
तो किस बैंक का यहाँ पे बना है आपको बताना है। ऑप्शन ए यहाँ पर यस बैंक सही आंसर हो जाता है। बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। तो क्वेश्चन है यहाँ पर with which country India exchange the list of nuclear installation. तो किस देश के साथ भारत ने जो है अभी न्यूक्लियर इंस्टॉलेशन का जो यहाँ पर कह सकते हैं जो लिस्ट है उसको एक्सचेंज किया, अदला बदली किया है। तो चार ऑप्शन है, सही आंसर आपको बताना है। फटाफट से अपना आंसर जो है यहाँ पर आप जल्दी से दें और बिल्कुल अपना आंसर हर एक क्वेश्चन में दे सकते हैं, हर एक क्वेश्चन में अपना आंसर कमेंट कर सकते हैं। चलिए सही आंसर जो है यहाँ पर ऑप्शन डी है, पाकिस्तान सही आंसर हो जाता है। बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। Who among the following has been conferred with the Doctor Narendra Dabholkar Memorial Award? तो किसे जो है अभी इस अवार्ड से सम्मानित किया गया आपको बताना है। चार ऑप्शन है। सही आंसर जो है यहाँ पर ऑप्शन डी होगा, वी के वीरामणि यहाँ पे सही आंसर है। बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। अगला question, which countries is set to join as six member as of the Five Eye intelligence network? तो कौन सा यहाँ पर कह सकते हैं देश जो है फाइव आई इंटेलिजेंस नेटवर्क में जो है छठा देश जो है बन सकता है। चार ऑप्शन है, सही आंसर बताना है। सही आंसर जो है इसका ऑप्शन कह सकते हैं ए जो है यहाँ पर जापान बिल्कुल सही आंसर है। बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। Who among the following has been conferred Tansen Samman at the World Music Festival? तो किसे जो है अभी तानसेन सम्मान सम्मानित किया गया है वर्ल्ड म्यूजिक फेस्टिवल में? चलिए सही आंसर जो है यहाँ पर ऑप्शन सी जो है पंडित सतीश व्यास सही आंसर है। बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। Who has been honoured with Raja Mansingh Tomar award 2020? तो किसे जो है इसे स- कह सकते हैं सम्मानित किया गया था आपको बताना है यहाँ पर। चलिए सही आंसर जो है यहाँ पर ऑप्शन जो है वो यहाँ पर बी जो है अभिनव कला परिषद जो है बिल्कुल सही आंसर हो जाता है। बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। Who among the following has, uh, has been conferred the prestigious Eminent Engineer Award for twenty, uh, for the year 2020? तो अभी जो यहाँ पर एमिनेंट इंजीनियर अवार्ड 2020 दिया गया है, किसको दिया गया है या किसे सम्मानित किया गया है आपको बताना है।
चलिए, तो बहुत सारे बच्चों का आंसर आ चुका है। सही आंसर बिल्कुल यहाँ पर जो इसका सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन ए, वी के यादव सही आंसर है। बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। तो अगला क्वेश्चन है, which department has won the gold icon award excellence in digital governance ministry. तो अभी जो है किसे जो है डिजिटल गवर्नेंस मिनिस्ट्री के अंदर जो है गोल्ड आइकन अवार्ड से सम्मानित किया गया है। चार ऑप्शन है, सही आंसर बताना है। सही आंसर ऑप्शन ए है, डिपार्टमेंट ऑफ पोस्ट। बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। Who is the author of the book titled Sabra Sabarimala Vijnana Kosham. तो इस बुक के लेखक कौन है आपको बताना है फटाफट से। सही आंसर जो है इसका हो जाएगा वो हो जाएगा आपका ऑप्शन सी, के एस विजयनाथ यहाँ पे सही आंसर है। अगले क्वेश्चन पे आते हैं। Recently Joseph Venu Venur passed away he was. तो जोसेफ वेनूर का निधन हो गया, वे कौन थी बताना है आपको। चलिए, तो ऑप्शन बी जो है यहाँ पर ब्रॉडकास्टर यहाँ पे सही आंसर है। बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। Recently Nitin Gadkari announces setting up of multi modal logistic park in. तो यहाँ पर जो है नितिन गडकरी ने जो मल्टी मॉडल लॉजिस्टिक पार्क है वो कहाँ बनाने की घोषणा की है आपको बताना है। सही आंसर जो है यहाँ पर ऑप्शन जो है सी हो जाएगा, असम सही आंसर है। बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। Who has recently become the richest person of Asia. तो एशिया का सबसे अमीर व्यक्ति कौन बने आपको बताना है। तो सही आंसर ऑप्शन ए है शानशान। अगले क्वेश्चन पे आते हैं। Recently the defence minister defence research and development organisation DRDO observe its foundation day. DRDO का स्थापना दिवस कब मना है आपको बताना है। चलिए, तो सही आंसर इसका जो है वो हो जाएगा यहाँ पर ऑप्शन ए, एक जनवरी 2021 सही आंसर है। अगले क्वेश्चन पे आते हैं। Which state deployed two helicopter to fight wild fire in Dzukou valley. तो दजुको वैली में जो है कह सकते हैं जो जंगली आग लगी है या फिर वाइल्ड फायर लगी है उसको बुझाने के लिए दो यहाँ पे हेलीकॉप्टर किस राज्य ने जो है अभी लगाए हैं।
तो सही आंसर जो है ऑप्शन सी हो जाएगा, मणिपुर यहाँ पे सही आंसर है। अगले क्वेश्चन पे आते हैं। Self propelled air defence gun missile system is the system of which country? तो यहाँ पर जो self propelled air defence gun missile system है वो किस कह सकते हैं किस देश का जो यहाँ पे मिसाइल सिस्टम है बेसिकली। तो जल्दी से आपको सही आंसर बताना है कौन सा आंसर सही होगा। बिल्कुल इसका जो सही आंसर है वो है option D now South Korea यहाँ पे सही आंसर हो जाता है। बात करता हूँ अगले क्वेश्चन की। तो अगला क्वेश्चन है, who has been awarded at uh, a knighthood uh, in the UK New Year honour list. तो यहाँ पर जो है UK New Year honour list में जो है यहाँ पर नाइटहुड से किसे सम्मानित किया गया आपको बताना है। चार ऑप्शन है यहाँ पर। चलिए <clears throat> तो बिल्कुल यहाँ पे जो सही आंसर है वो हो जाएगा ऑप्शन बी लुइस हैमिल्टन यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा। अगले क्वेश्चन पे आते हैं। Raghavendra Singh Chauhan has been appointed as the new chief justice of new chief justice of the high court of which state. तो राघवेंद्र सिंह चौहान जो है वो किस हाई कोर्ट के आ, कह सकते हैं यहाँ पर जज बने हैं। तो सही आंसर जो है ऑप्शन सी है उत्तराखंड यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा। बात करते हैं अब अगले क्वेश्चन की। Recently, the Chief of Army Staff General M M Naravane has received a guard of honour. तो अभी जो एम एम नरवणे को गार्ड ऑफ ऑनर दिया गया किस जगह पर, किस देश में? सही आंसर जो है ऑप्शन बी है रिपब्लिक ऑफ कोरिया। बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। Which state is about to bring a comprehensive transformation in health sector? तो अभी जो है किस राज्य ने बेसिकली जो यहाँ पर कह सकते हैं कि जो हेल्थ सेक्टर को पूरे पूरी तरह बदलने के लिए जो है यहाँ पर आ, कह सकते हैं जो यहाँ पर आ, वो आ, प्रयास कर रही है। तो सही आंसर जो है ऑप्शन सी होगा कर्नाटका यहाँ पे सही आंसर है। बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। Which state has launched Kisan Fasal Rahat Yojana? तो किस कह सकते हैं यहाँ पर राज्य ने जो है अभी किसान फसल राहत योजना जो है यहाँ पर कह सकते हैं बेसिकली लाया है या शुरू किया है।
सही आंसर जो है इसका हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन जो आपका यहाँ पर बी है झारखंड, वो सही आंसर है। बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। The union territory has bagged the award for the best performance union territory in the India to for implementing the P में। तो यहाँ पर जो है कह सकते हैं बेसिकली जो आ, किस यूनियन टेरिटरी ने जो है अभी आ, जो यहाँ पर बेस्ट परफॉर्मिंग यूनियन टेरिटरी जो है अवार्ड है वो जीता है बेसिकली पीमे को यहाँ पे अच्छी तरह से इम्प्लीमेंट करने के लिए। चलिए, तो इसका सही आंसर जो है ऑप्शन डी होगा यहाँ पर, पुडुचेरी यहाँ पे सही आंसर है। बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। Which bank has sign issued the electoral bond from one January. तो कौन सा बैंक जो है यहाँ पर एक जनवरी से इलेक्टोरल बॉन्ड जो है यहाँ पर इशू करेगा, यहाँ पर जो है कह सकते हैं बेसिकली इसको लाएगा। तो चार ऑप्शन है, सही आंसर आपको बताना है, फटाफट से आंसर कमेंट करते जाएं। तो बिल्कुल अपना आंसर आप दे सकते हैं हर एक क्वेश्चन के अंदर। चलिए, तो सही आंसर आपको बिल्कुल जल्दी से बताना है। इसका जो सही आंसर होगा वो मैं बेसिकली बताना चलूँ तो यहाँ पर जो सही आंसर है वो यहाँ पर जो है ऑप्शन जो आपने दिया है यहाँ पर बी जिन बच्चों ने उनका सही होगा, एसबीआई यहाँ पर सही आंसर है। इलेक्टोरल बॉन्ड जो है यहाँ पर ये एसबीआई जारी कर सकता है। बात करते हैं यहाँ पर अगले क्वेश्चन की। वर्ल्ड ब्रेल डे जो है is observed on which on which day. तो बेसिकली जो है हर साल वर्ल्ड ब्रेल डे कब मनाया जाता है आपको बताना है। चार ऑप्शन है, फटाफट से आंसर कमेंट करते जाएं। सही आंसर जो है इसका वो हो जाएगा ऑप्शन सी चार जनवरी। बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। Who has released the report on trend and progress on banking in India 2019-2020। तो किसने जो अभी ट्रेंड एंड प्रोग्रेस बैंकिंग के ऊपर जो यहाँ पर रिपोर्ट जारी किया है?
तो बिल्कुल जल्दी से फटाफट से आंसर कमेंट करते जाएं। बहुत सारे बच्चे जो अपना सही आंसर दे रहे हैं, बिल्कुल यहाँ पे सारे क्वेश्चन हमने तो करा रखे हैं, तो आपको अगर आप डेली सेशन देखते होंगे तो बिल्कुल आपको आंसर पता होगा। जल्दी से फटाफट से आंसर देते जाएं। चलिए सही आंसर इसका ऑप्शन डी है, आरबीआई यहाँ पे सही आंसर है। बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। Kerala became which number state to pass the resolution against farm law. तो फार्म लॉ के विरुद्ध में यहाँ पर रेजोल्यूशन पास करने वाला केरला कौन सा राज्य बना है, आपको बताना है। सही आंसर यहाँ पर जो है वो आपको बताना है जल्दी से, केरला कौन सा यहाँ पर जो है फार्म लॉ के अगेंस्ट में कौन सा बना है राज्य। सही आंसर ऑप्शन ए है, पांचवा यहाँ पर जो है फिफ्थ कह सकते हैं यहाँ पर सही आंसर होगा। अगले क्वेश्चन पे आते हैं। Which state will host the fourteenth global health care summit in 2021? तो कौन कह सकते हैं यहाँ पर जो है ग्लोबल हेल्थ केयर समिट जो चौदहवां है वो यहाँ पर कह सकते हैं 2021 में मेजबानी करने वाला है, कौन सा राज्य? तो सही आंसर आपको बताना है बिल्कुल जल्दी से। चलिए तो सही आंसर जो है इसका वो हो जाएगा ऑप्शन ए, आंध्र प्रदेश सही आंसर है। अगले क्वेश्चन पे आते हैं। Which state has registered 8% growth in GST revenue in December 2020? तो यहाँ पर जो जीएसटी रिवेन्यू में यहाँ पर 8% का जो ग्रोथ है वो दिसंबर के महीने में किस राज्य में देखा गया? चलिए तो सही आंसर जो है यहाँ पर ऑप्शन सी है, केरला यहाँ पे सही आंसर है। अगले क्वेश्चन पे आते हैं। तो अगला क्वेश्चन है, India has launched flash flood guidance service for which country? तो भारत ने अभी फ्लैश फ्लड गाइडेंस सर्विस किस देश के लिए यहाँ पे जारी किया है, आपको बताना है। चलिए इसका सही आंसर जो है ऑप्शन यहाँ पर जो डी है, ऑल ऑफ द एबव सही आंसर हो जाएगा। बांग्लादेश, भूटान, नेपाल इसमें शामिल है। बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। Which state government has announced green rebate for eco friendly home and home amid slew of new measure? तो किसने जो है, किस राज्य सरकार ने जो है अभी ग्रीन रिबेट जो है यहाँ पर देने की घोषणा की है इको फ्रेंडली होम्स और जो स्लीव ऑफ न्यू मेजर्स है उसके बीच में। सही आंसर यहाँ पर जो है ऑप्शन बी होगा, केरला यहाँ पे सही आंसर है। अगले क्वेश्चन पे आते हैं। Recently ice age rhino was discovered in which country? तो एक आइस एज राइनो यहाँ पर देखा गया है, पाया गया है बेसिकली किस देश में?
सही आंसर यहाँ पर जो है ऑप्शन बी हो जाएगा, रशिया। अगले क्वेश्चन पे आते हैं। Government has published the draft model standing order for which sector. तो अभी जो सरकार है उसने जो है ड्राफ्ट मॉडल स्टैंडिंग ऑर्डर जो यहाँ पर लाया है किस सेक्टर के लिए? इसका सही आंसर जो है ऑप्शन डी है, ऑल ऑफ एबव यहाँ पे सही आंसर, यानी मैन्युफैक्चरिंग, माइनिंग और सर्विस तीनों सेक्टर के लिए आया है। अगले क्वेश्चन पे आते हैं। Union home minister initiative operation Muskaan is associated with. तो अभी जो ऑपरेशन मुस्कान है वो किससे संबंधित है आपको बताना है। चार ऑप्शन है यहाँ पर। चलिए, तो यहाँ पर सही आंसर जो है ऑप्शन सी होगा, रेस्क्यूइंग, रेस्क्यूइंग मिसिंग चिल्ड्रन। अगले क्वेश्चन पे आते हैं। अगला क्वेश्चन है, recently Buta Singh passed away, he was a. तो बूटा सिंह का निधन हो गया, वे कौन थे आपको बताना है फटाफट से। चलिए, सही आंसर इसका जो है वो हो जाएगा ऑप्शन बी, पॉलिटिशियन थे ये। अगला क्वेश्चन है यहाँ पर, which country's new rule permit drone to fly over people at night in the country. तो किस देश ने अभी जो यहाँ पर मंजूरी दे दिया है ड्रोन को आदमी के ऊपर और रात में उड़ाने का? सही आंसर आपको बताना है। तो ऑप्शन डी यहाँ पर यूएसए सही आंसर है। अगले क्वेश्चन पे आते हैं। Due to storm Bela which country has generated half of its power from wind. तो बेला जो यहाँ पर कह सकते हैं तूफान आया था उससे किस देश ने अपना आधा जो कह सकते हैं एनर्जी है वो बना लिया? तो आधा जो पावर है किसने बनाया? विंड से, हवा से। सही आंसर ऑप्शन बी है, यूके सही आंसर है। बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। तो अगला जो क्वेश्चन है यहाँ पे बेसिकली वो है, in the Indian Ocean which country has developed sea wing glider. तो अभी जो है इंडियन ओशन में किस देश ने जो है सी विंग ग्लाइडर को यहाँ पर कह सकते हैं डिप्लॉय किया है? सही आंसर जो ऑप्शन सी होगा, चाइना। अगले क्वेश्चन पे आते हैं। World Health Organization has called global elimination of trans fat by which year. तो अभी जो है डब्ल्यू एच ओ ने कहा है कि जो ट्रांस फैट है उसको ग्लोबल एलिमिनेशन करना है, पूरी तरह से खत्म करना है, कब तक?
सही आंसर जो है यहाँ पर ऑप्शन बी जो है 2023 यानी कि 2023 तक यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा। अगले क्वेश्चन पे आते हैं। J S Banerjee has been appointed as the new chief justice of which high court. तो जे एस बनर्जी जो है किस हाई कोर्ट के अभी नए चीफ जस्टिस बने हैं आपको बताना है। चलिए सही आंसर जो है इसका वो हो जाएगा आपका ऑप्शन जो बी है मद्रास हाई कोर्ट सही आंसर है। बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। Savitribai Phule Jayanti is celebrated on which day? तो यहाँ पर जो है सावित्रीबाई फूले जयंती कब मनाया जाता है आपको बताना है जल्दी से फटाफट से। सही आंसर जो है इसका ऑप्शन सी हो जाएगा, थर्ड जनवरी यहाँ पे सही आंसर है। बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। अगला क्वेश्चन है who has signed MOU with day NRLM to boost livelihood of SHG women and tribal population. तो अभी किसने जो है एमओयू साइन किया है डे एनआरएलएम और के साथ में, ताकि जो यहाँ पर वुमेन है और ट्राइबल पॉपुलेशन है उसको यहाँ पर कह सकते हैं उनका जीवन व्यापन को और अच्छा बनाया जा सके। तो सही आंसर जो है इसका हो जाएगा ऑप्शन ए ट्राइफेड यहाँ पे सही आंसर है, T R I F E D जो है यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है यहाँ पर Anil Panchachuran passed away in January 2021, he was related to which of the following field. तो अनिल पनाचूरन का यहाँ पर कह सकते हैं अभी निधन हो गया, तो वो किस फील्ड से संबंधित थे? तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन सी पोएट्री से संबंधित थे। यहाँ पे बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। Who has become the India 67 chess grand master. तो इंडिया का जो 67 चेस ग्रैंड मास्टर बने थे वो कौन बने थे आपको बताना है, कौन बने हैं बेसिकली। सही आंसर जो है ऑप्शन बी होगा, लियोन मेंडोन का यहाँ पे सही आंसर है। बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। Which country has begun its two-year tenure as non-permanent member of its UN Secretary Council? तो किस कौन सा देश जो है यहाँ पर दो आ, कह सकते हैं दो साल के जो कार्यकाल है उसको शुरू कर रहा है अपना यूएन सेक्रेटरी काउंसिल का नॉन परमानेंट मेंबर के तौर पर।
सही आंसर जो है ऑप्शन सी होगा यहाँ पर इंडिया यहाँ पे सही आंसर है। बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। Global family day is celebrated on which date? तो ग्लोबल फैमिली डे कब मनाया जाता है आपको बताना है फटाफट से। सही आंसर जो है यहाँ पर इसका हो जाएगा वो होगा आपका जो ऑप्शन यहाँ पर फर्स्ट है ए, फर्स्ट जनवरी सही आंसर है। अगले क्वेश्चन पे आते हैं। Which country's space agency has recently approved two sun exploration heliophysics mission? तो किस इस देश के स्पेस एजेंसी ने अभी दो सन एक्सप्लोरेशन हेलियोफिजिक्स मिशन जो है उसकी मंजूरी दी है? चार ऑप्शन है, सही आंसर आपको बताना है। तो इसका सही आंसर जो है यहाँ पर ऑप्शन सी नासा यहाँ पर सही आंसर है। अगले क्वेश्चन पे आते हैं। Which state government has set sent professionally trained nurses to Britain? तो किस राज्य सरकार ने जो है अभी प्रोफेशनली ट्रेंड नर्सेज को ब्रिटेन भेजा है? आपको बताना है फटाफट से। सही आंसर जो है इसका हो जाएगा ऑप्शन ए कर्नाटका। बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। Tesla launched the world's largest charge supercharger station in China Shanghai with how many charging stalls in January 2021? तो टेस्ला ने अभी जो है दुनिया का सबसे बड़ा सुपर चार्जिंग स्टेशन जो है यहाँ पर शंघाई में लगाया है, जिसमें कितने चार्जिंग स्टॉल्स है आपको बताना है। चलिए सही आंसर जो है यहाँ पर वो हो जाएगा ऑप्शन यहाँ पर जो डी है 72 यहाँ पर चार्जिंग स्टॉल्स है। अगले क्वेश्चन पे आते हैं। तो अगला क्वेश्चन है National Institute of Virology is located at. तो यहाँ पर नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ वीरोलॉजी जो है कहाँ पर है आपको बताना है। चार ऑप्शन है। सही आंसर जो है इसका वो हो जाएगा ऑप्शन जो ऑप्शन सी है पुणे यहाँ पे सही आंसर है। बात करते हैं अगले question. Jack Ma is the founder of which company? तो जैक मा किस कंपनी के फाउंडर है आपको बताना है जल्दी से। चलिए फटाफट से अपना आंसर देते जाए हर एक क्वेश्चन के अंदर। इसका सही आंसर जो है ऑप्शन बी है अली बाबा, यहाँ सही आंसर होगा। बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। Recently which country spread to buy food grains specially rice from India due to its attractive price? तो कौन सा देश जो है अभी भारत से यहाँ पर जो राइस है चावल है वो लेगा क्योंकि यहाँ का जो प्राइस है वो काफ़ी अट्रैक्टिव आकर्षक है।
सही आंसर जो होगा वो हो जाएगा यहाँ पर ऑप्शन बी वियतनाम। बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। In which state the river cruise named Mukuta of Brahmaputra was inaugurated? तो किस राज्य में जो है अभी मुकुटा ब्रह्मपुत्रा जो क्रूज है उसको यहाँ पर जो है उसका उद्घाटन किया गया है? सही आंसर जो है ऑप्शन ए होगा, असम यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा। अगले क्वेश्चन पे आते हैं। Breaker a popular podcast app would be acquired by the which of the following? तो ब्रेकर को भी कौन जो पॉडकास्ट ऐप है उसको कौन अभी एक्वायर कर रहा है आपको बताना है फटाफट से। चलिए सही आंसर जो है उसका ऑप्शन सी है, ट्विटर जो यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, the ministry of finance has release the tenth weekly instalment of how many crore to the state to meet the GST compensation shortfall. तो अभी मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस ने जो है अभी जिनका भी कह सकते हैं यहाँ पे जीएसटी कंपनसेशन शॉर्टफॉल हुआ है उसके लिए यहाँ पर जो दसवें हफ्ता का इंस्टॉलमेंट है वो निकाला गया है कितने करोड़ का? सही आंसर जो है ऑप्शन डी है, छः हजार करोड़। अगले क्वेश्चन पे आते हैं। Mathikettan Shola national park is notified to an eco sensitive zone, it belong to which state? तो ये जो है बेसिकली मथिकेतन सोला नेशनल पार्क जो है वो किस आ, कह सकते हैं यहाँ पर जो जो यहाँ पर कह सकते हैं किस राज्य में ये आपको बताना है। अभी इसको इको सेंसिटिव जोन में घोषित किया गया है। सही आंसर इसका जो है यहाँ पर ऑप्शन सी होगा, केरला में है ये। अगले क्वेश्चन पे आते हैं। 2021 has been marked as which edition of the World Braille Day? तो यहाँ पे वर्ल्ड ब्रेल डे का कौन सा संस्करण यहाँ पे हुआ है 2021 में आपको बताना है। तो फटाफट से आपको बताना है कि आ, कौन सा यहाँ पे संस्करण जो है यहाँ पर मनाया गया है वर्ल्ड ब्रेल डे का। तो ये जो क्वेश्चन है काफ़ी इंपॉर्टेंट है आप सभी के लिए और इस सारे क्वेश्चन को मैंने कराया, तो ये आपके लिए टास्क रहा, आपको बताना है कि इसका सही आंसर क्या होगा। पहले हमने सारे इस जितने भी क्वेश्चन है सबको करा रखे हैं। तो चलिए इसके बारे में बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। Which bank has prepared a report of action agenda on for Atmanirbhar Bharat? तो इस पर जो यहाँ पर जो आत्मनिर्भर भारत के लिए जो एक्शन एजेंडा है वो उसका रिपोर्ट कौन कौन सा बैंक यहाँ पे बेसिकली जो है तैयार करेगा, बताना है आपको।
तो सही आंसर जो है ऑप्शन बी होगा इसका, टीफैक यहाँ पे सही आंसर है। बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। Which state has signed MOU with NHPC and PDD to implement the execute and execute mega hydro power project? तो अभी जो है uh, किसके साथ यहाँ पर कह सकते हैं, किस राज्य के साथ ये साझेदारी हुआ ताकि मेगा हाइड्रो प्रोजेक्ट जो है उसको शुरू किया जा सके, आपको बताना है। तो सही आंसर जो है यहाँ पर बेसिकली जो हो जाएगा वो हो जाएगा option A, Jammu and Kashmir. अगले क्वेश्चन पे आते हैं। Which state government has launched the mobile application DigiNest? तो डिजीनेस्ट किसने अभी लॉन्च किया आपको बताना है। सही आंसर ऑप्शन सी है पंजाब, यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा। अगले क्वेश्चन पे आते हैं। For what purpose the petroleum minister Dharmendra Pradhan has launched a unique missed call facility? तो अभी धर्मेंद्र प्रधान ने जो है एक नया यूनिक मिस्ड कॉल फैसिलिटी शुरू किया है, किस पर्पस के लिए, किसके लिए? तो चार ऑप्शन है, फटाफट से आंसर आप दे सकते हैं हर एक क्वेश्चन में। सही आंसर इसका ऑप्शन डी होगा, बोथ ए एंड बी, यानी कि गैस रिफिल और रजिस्ट्रेशन ऑफ न्यू कनेक्शन। अगले क्वेश्चन पे आते हैं। Which union territory has establish the Tamil Academy to promote the Tamil language and culture? तो अभी जो है कौन सा यहाँ पर जो यूनियन टेरिटरी है वो तमिल एकेडमी यहाँ पे uh, कह सकते हैं स्थापित करने वाला, ताकि जो तमिल लैंग्वेज और कल्चर है उसको बढ़ावा दिया जा सके। सही आंसर जो है ऑप्शन बी होगा, दिल्ली। अगले क्वेश्चन पे आते हैं। The government is implementing 320 crore project for how many ports to enable digital ecosystem? तो डिजिटल इकोसिस्टम इनेबल करने के लिए 320 करोड़ का प्रोजेक्ट जो यहाँ पर बेसिकली जो अभी लाया शुरू किया जा रहा है, कितने पोर्ट्स पर, यानी कितने बंदरगाहों पे ये होगा आपको बताना है फटाफट से। चलिए सही आंसर जो है ऑप्शन ए होगा 5। अगले क्वेश्चन पे आते हैं। Who launched the Assam Rifle Public School in Shillong as Khelo India Sports School in January 2021? तो किसने इसको लॉन्च किया आपको बताना है।
सही आंसर जो है इसका हो जाएगा ऑप्शन जो डी है, किरण रिजिजू यहाँ पे सही आंसर है। अगले क्वेश्चन पे आते हैं। Which company will launch the satellite named Amazonia made entirely by the Brazil space agency? तो कौन सा कंपनी कह सकते हैं कौन सा कंपनी या फिर स्पेस रिसर्च जो है इसको लॉन्च करने वाली है सैटेलाइट को, अमेजोनिया वन को, जो कि ब्राजीलियन स्पेस एजेंसी के द्वारा बनाया गया है। तो सही आंसर इसका हो जाएगा ऑप्शन सी। यहाँ पर सही आंसर ऑप्शन सी है, इसरो करेगी। बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। तो UGC has set up a seven member committee for CET at UG level, who is the head of the committee? तो अभी जो है यूजीसी ने यहाँ पर सीईटी जो यूजी लेवल पर है उसके लिए सात मेंबर की कमेटी बनाई है। कौन इसकी यहाँ पर जो है मेजबानी या फिर हेड इसका है कमेटी का? तो सही आंसर जो है ऑप्शन बी होगा आरपी तिवारी। अगले क्वेश्चन पे आते हैं। The fourth global Ayurveda festival 2021 will be held in which state? तो यहाँ पे फोर्थ ग्लोबल आयुर्वेदा फेस्टिवल कहाँ पे होगा आपको बताना है फटाफट से। सही आंसर जो है इसका ऑप्शन ए हो जाएगा, केरला यहाँ पे सही आंसर है। बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। The world longest rail platform will be inaugurated in March 2021, what is the length of the platform? तो अभी दुनिया का सबसे बड़ा प्लेटफॉर्म जो है बनने वाला है मार्च 2021 में, कितना इसका लंबाई होगा? तो सही आंसर जो है इसका ऑप्शन सी है, 1505 मीटर सही आंसर है। अगले क्वेश्चन पे आते हैं। India launch the which scientific expedition to Antarctica in January 2021? तो भारत ने जो है अभी कौन सा साइंटिस्ट एक्सपीडिशन टू अंटार्कटिका जो है लॉन्च किया है? तो सही आंसर ऑप्शन डी है, फोर्टीथ यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, who formally inaugurated NCC Republic Parade camp 2021 in January in Delhi Cantt? तो किसने जो है यहाँ पर जो है इसका एनसीसी रिपब्लिक डे कैंप का जो यहाँ पर कह सकते हैं उद्घाटन किया है? तो चार ऑप्शन है, सही आंसर आपको बताना है। तो सही आंसर जो यहाँ पर ऑप्शन बी होगा, तरुण कुमार एच यहाँ पे सही आंसर है। अगले क्वेश्चन पे आते हैं। Recently which of the following has announced operational guidelines for the payment infrastructure development fund scheme? तो payment infrastructure development fund scheme के लिए किसने जो है गाइडलाइंस, ऑपरेशनल गाइडलाइंस जारी किए हैं?
सही आंसर जो है यहाँ पर ऑप्शन बी आरबीआई हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है यहाँ पर, which one has been conferred with the status of centennial observing station by the WMO। तो डब्ल्यूएमओ के द्वारा यहाँ पर जो सेंटेनियल ऑब्जर्विंग स्टेशन का जो स्टेटस है बेसिकली किसे दिया गया है आपको बताना है। सही आंसर जो है इसका ऑप्शन सी होगा, पटना मेट्रोलॉजिकल ऑब्जर्वेशन ऑब्जर्वेटरी को। अगले क्वेश्चन पे आते हैं, India has set the high level group for South Asia energy security, who is the head of the group. तो भारत जो है यहाँ पर हाई लेवल ग्रुप जो है साउथ एशिया एनर्जी का वो यहाँ पे बनाएगा, तो इसमें आ, कौन इसकी जो है कह सकते हैं आ, कौन इसका हेड होगा ग्रुप का। चलिए तो सही आंसर जो है इसका ऑप्शन डी होगा, राम सिंह राम विनय शाही सही आंसर है। अगले क्वेश्चन पे आते हैं, the historic jail of Aguada in which state which no longer houses prisoner is being developed as a tourist place. तो किस राज्य का या फिर किस केंद्र शासित प्रदेश का यहाँ पर जो है अगाडा जेल जो है यहाँ पर बेसिकली उसको अभी टूरिस्ट प्लेस बनाया जाएगा। सही आंसर ऑप्शन बी है, ये गोवा में है बेसिकली। अगले क्वेश्चन पे आते हैं, SpiceJet will operate how many new और domestic and international flight from January 12। तो यहाँ पर आ, कितना फ्लाइट ये स्पाइस जेट जो है यहाँ पर 12 जनवरी से शुरू किया है डोमेस्टिक और इंटरनेशनल। तो सही आंसर है ऑप्शन डी 21। अगले क्वेश्चन पे आते हैं, which bank has launch the video KYC account opening facility for saving bank account. तो किसने जो है अभी यहाँ पर video account opening KYC system जो यहाँ पर लॉन्च किया है सेविंग बैंक अकाउंट के लिए। चार ऑप्शन है, सही आंसर आपको बताना है। चलिए सही आंसर जो है इसका ऑप्शन बी हो जाएगा, आईडीबीआई बैंक यहाँ पे सही आंसर है। अगले क्वेश्चन पे आते हैं, RBI has issued 5500 crore zero coupon bond for recapitalisation of which bank. तो अभी जो आरबीआई ने 5500 करोड़ जीरो कूपन बॉन्ड शुरू लॉन्च किया है, इशू किया है रिकैपिटलाइजेशन के लिए, किस बैंक के लिए?
तो सही आंसर जो है ऑप्शन सी होगा, पंजाब एंड सिंध बैंक। अगला क्वेश्चन है यहाँ पर, which of the following has raised five million dollar series of in a series of funding round. तो अभी जो है किसने जो है यहाँ पर बेसिकली पाँच मिलियन डॉलर जो है फंड यहाँ पर कह सकते हैं अभी हासिल किया है। तो सही आंसर जो है इसका हो जाएगा ऑप्शन बी काइट। अगले क्वेश्चन पे आते हैं, which country has passed a bill making abortion valid. तो किस कह सकते हैं कंट्री ने, किस देश ने जो है अभी अबॉर्शन को वैलिड बताते हुए इस पे बिल पास किया है। सही आंसर जो है इसका हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन सी अर्जेंटीनिया, अर्जेंटीना। अगले क्वेश्चन पे आते हैं, the Bharat Heavy Electric Limited has bagged of order worth of how how of what amount hydro project in Andhra Pradesh and Telangana. तो अभी भारत हैवी इलेक्ट्रॉनिक लिमिटेड को आंध्र प्रदेश और हैदराबाद का जो कह सकते हैं यहाँ पर हाइड्रो प्रोजेक्ट है वो दिया गया है कितने करोड़ का। तो सही आंसर जो है इसका हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन बी बत्तीस सौ करोड़, यानी कि थर्टी टू हंड्रेड करोड़। अगला क्वेश्चन है, Maharashtra government has plan to supply water from Mhasal irrigation scheme in which district. तो अभी जो है यहाँ पर महाराष्ट्र गवर्नमेंट जो है वो बेसिकली प्लान कर रही है कि महिसल इरिगेशन स्कीम के तहत जो है यहाँ पर किस जिले में वो पानी जो है पहुंचाएगी। तो सही आंसर जो है वो हो जाएगा ऑप्शन डी सांगली, यहाँ पर सही आंसर है। बात करते हैं अगले क्वेश्चन की, Who has been elected as the president of the All India Chess Federation. तो ऑल इंडिया चेस फेडरेशन के कौन प्रेसिडेंट बने हैं आपको बताना है। सही आंसर क्या होगा, जल्दी से फटाफट से आंसर देते जाएं। तो इसका सही आंसर जो है ऑप्शन ए है, संजय कपूर सही आंसर हो जाएगा। अगले क्वेश्चन पे आते हैं, which bank has launched WhatsApp banking. तो किस बैंक ने अभी व्हाट्सएप बैंकिंग शुरू किया है आपको बताना है। सही आंसर जो है इसका हो जाएगा option A Bank of Baroda. अगले क्वेश्चन पे आते हैं, which state government has declared bird flu as state disaster. तो किस राज्य ने जो है राज्य सरकार ने बर्ड फ्लू को राष्ट्र राज्य आपदा घोषित किया है।
और इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन बी, केरला यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है यहाँ पर, Which state will cover 4000 villages under the Kisan Sarvodaya Yojana by the end of 20 January 2021? तो यहाँ पर जो है किसान सर्वोदय योजना जो है किस राज्य सरकार द्वारा जो है इसको लाया गया है ताकि 4000 जो गांव है उसको यहाँ पर कवर किया जा सके। तो सही आंसर जो है इसका ऑप्शन बी है गुजरात। अगला क्वेश्चन है यहाँ पर, Which of the following uh, province of China entered war time mode in January 2021? तो कौन सा चाइना का जो प्रोविंस है वो अभी वार टाइम में आ गया है, वार टाइम मोड में घुस चुका है। तो सही आंसर जो ऑप्शन बी है हेबई यहाँ पे सही आंसर है। अगला क्वेश्चन है यहाँ पर, the World Day of War Orphan is observed on which day? तो वार ऑर्फेन के लिए जो कह सकते हैं यहाँ पर जो World Day of War Orphan होता है वो कब मनाया जाता है? चार ऑप्शन है, बताना है आपको सही आंसर। चलिए सही आंसर जो है इसका ऑप्शन ए हो जाएगा, सिक्स जनवरी सही आंसर है। बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। In January 2021 who has joined global pharma company Strides Group as an adviser? तो स्ट्राइड ग्रुप्स को एडवाइजर के तौर पर किसने अभी ज्वाइन किया है आपको बताना है यहाँ पर। सही आंसर जो है ऑप्शन सी है आदित्य पुरी। बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। Which of company has signed MOU with Maharashtra Metro for the implementation of the advanced biodigester MK2 technology? तो किस कंपनी ने अभी यहाँ पर MOU साइन किया महाराष्ट्र मेट्रो के साथ में ताकि जो MK2 टेक्नोलॉजी है जो कि बायोगस्टर एडवांस टेक्नोलॉजी उसको यहाँ पर इम्प्लीमेंट किया जा सके, शुरू किया जा सके। तो किसने किया है यहाँ पर MOU साइन बताना है फटाफट से। चलिए इसका सही आंसर ऑप्शन बी है DRDO। बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। According to the WHO report the Indian economy is to be contracted by how much percent in 2020-2021? तो यहाँ पर WHO की रिपोर्ट की माने तो भारत का जो इकोनॉमी है वो कितना प्रतिशत से घटेगा? चलिए तो सही आंसर जो है यहाँ पर ऑप्शन ए होगा, 9.6% से ये घट जाएगा। अगला क्वेश्चन है यहाँ पर जितना था यहाँ पर हम लोग लेकर के आए।
और यहाँ पर जो भी बच्चे हैं वो Indian army, navy, airforce या फिर बैंकिंग, रेलवे, यूपीएससी, पीएससी या फिर किसी भी डिफेंस जॉब की तैयारी करना चाहते हैं तो आप अनअकैडमी के साथ जुड़ करके अपनी तैयारी कर सकते हैं। जब भी आप अनअकैडमी पर Subscription ले तो आप DRS10 code का यूज जरूर करें, आपको यहाँ पर 10% यानी 10% का डिस्काउंट मिल जाएगा जब भी आप इस कोड को यूज़ करते हैं। तो, तो फिलहाल आज के इस सेशन में इतना ही। कल हम जो है यहाँ पर फिर से शाम के 8 बजे मिलेंगे। जैसे कि हम हर शाम 8 बजे जो है बहुत सारे क्वेश्चंस लेकर के आते हैं current affairs quiz की, क्विज के तौर पे current affairs लेकर के आते हैं। तो जितने भी बच्चे यहाँ पर जुड़े सभी को बहुत बहुत धन्यवाद। कल हम फिर से यहाँ पर मिलेंगे। तो जितने बच्चे यहाँ पर जुड़े सेशन को लाइक जरूर करें और शेयर भी कर ले ताकि आपको जो है यहाँ पर जितने भी फ्रेंड्स हैं, आपको जितने भी फ्रेंड्स हैं उनको भी बेनिफिट मिल सके। और चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो आज ही चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि आपको जो है शाम के 8 बजे जो मैं current affairs quiz लेकर के आता हूँ हर शाम 8 बजे, वो आपसे मिस ना हो, इसलिए चैनल को भी सब्सक्राइब करते जाएं। चलिए, तो आज के सेशन में हम लोग फिलहाल इतने क्वेश्चन जितने भी लाए वो काफ़ी ज़्यादा क्वेश्चन थे, पूरा यहाँ पर रिवीजन हमने कर लिया 1 जनवरी से लेकर के। और यहाँ पर जितने भी क्वेश्चन बचे हैं वो भी हम यहाँ पर धीरे-धीरे जो है कर देंगे, जितने भी यहाँ पर रिवीजन सेक्शन होंगे। तो जितने बच्चे जुड़े सभी को बहुत बहुत धन्यवाद। कल हम यहाँ पे फिर से मिलेंगे शाम के 8 बजे। तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।